नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल पे। और हम लोग बात कर रहे हैं इकोनॉमी के बारे में। इकोनॉमी की क्लासेस रेगुलर हम लोग चला रहे हैं और आज इकोनॉमी के क्लास में हम लोग बेरोजगारी और गरीबी इसके बारे में बात करेंगे। यानी कि आज गरीबी और बेरोजगारी दोनों को क्या करेंगे, समाप्त कर देंगे। गरीबी और बेरोजगारी दोनों, तो तुम्हारी गरीबी भी और तुम्हारी बेरोजगारी सब समाप्त हो जाएगी आज का, ठीक है। तो अनएम्प्लॉयमेंट एंड पॉवर्टी इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा बात करेंगे, ठीक है, क्योंकि चीज़ें बहुत सारी है तो हमको कैरी करके कि जितना ले जाना है हम उतना बात अगर करें तो ज़्यादा बेहतर है। और मैंने कोशिश किया है पिछले जितने भी वीडियो है उसमें अच्छे से बात करने का, आप तक पहुंचाने का चीज़ों को कि बेहतर तरीके से हम पहुंचा सके। खैर, बेरोजगारी और गरीबी के ऊपर अगर हम बात करें तो हम लोग सबसे पहले बेरोजगारी को ही देखते हैं, क्योंकि बेरोजगारी ख़त्म हो जाएगी तो गरीबी के बहुत सारे मामले ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएंगे। चलिए ठीक है, हम बेरोजगारी की बात करते हैं और एग्ज़ाम के क्वेश्चन भी यहाँ से हम आपको निकालने की कोशिश करेंगे या निकालेंगे और आपको हम बताएंगे कि ये एग्ज़ाम का क्वेश्चन है, एग्ज़ाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। सबसे पहले देखते हैं कि गरीबी यानी कि सॉरी बेरोजगारी क्या है, कौन बेरोजगार है, है ना। परिभाषा हम देखते हैं कि कौन बेरोजगार है। तो एक प्रोफेसर पीगू हुए, प्रोफेसर पीगू साहब हुए, उन्होंने कहा कि जब एक व्यक्ति सक्रिय रूप से नौकरी की मांग कर रहा है पर उसे काम नहीं मिल रहा है तो वो बेरोजगार है। ध्यान रखिएगा, यहाँ पे जो बोला है उसको बड़े गौर से समझिए। जब एक व्यक्ति काम मांग रहा है और काम नहीं मिल रहा है तब बेरोजगार है। बात समझिए, अगर कोई खटिया पे बैठ करके बेरोजगारी बेरोजगारी चिल्ला रहा है तो वो बेरोजगार नहीं है। और अक्सर अक्सर आपको वैसे लोग ही मिलेंगे जो पूरा दिन अपना जो है ना दिन जो है ना खटिया पर बैठ के ताश खेल करके और क्या बोलते हैं कुर्सी पे बैठ करके और चौकी पे बैठ करके निकाल देंगे और भाषण क्या देंगे, देखो कितना बेरोजगारी है, देखो हम कहाँ, हमको कहाँ नौकरी मिला, हम बेरोजगार हैं। बेरोजगारी गवर्नमेंट उसको बेरोजगारी कहती नहीं है, गवर्नमेंट कहती है बेरोजगार वो है जो काम ढूंढ रहा है और उसको काम नहीं मिल रहा है। अपना घर में बैठे बैठे तुम बेरोजगार हो गए हो तो वो तुम्हारी आ, कमी है। और उसके लिए भी गवर्नमेंट ने एक आ, आ, क्या बोलते हैं बाइफर्केशन कर दिया है जिसको स्वैच्छिक बेरोजगारी कहते हैं। तो यहाँ पे हम आएंगे फिर से, पहले हम परिभाषा को एक बार अच्छे से समझ ले। जो काम मांग रहा है और काम नहीं मिल रहा है वो बेरोजगार है। जो काम नहीं मांग रहा है ना, चाहे वो बेरोजगार रहे चाहे पैसा कमाए, उसको बेरोजगार सॉरी वो कोई काम ना करे तो उसको बेरोजगार नहीं कहा जाएगा। जो काम नहीं मांग रहा है, खटिया पर बैठ के पूरे दिन भाषण कर रहा है, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, और ऐसे लोग बहुतेरे मिल जाएंगे आपको, बहुतेरे जो पूरा दिन जिनका भाषण और ताश में निकल जाता है और काम कुछ नहीं है। चलिए, उसके बाद अगला पॉइंट, एक अमेरिकी श्रम सांख्यिकी ब्यूरो है, उन्होंने बेरोजगारी को लेकर के एक परिभाषा दिया। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है बेटा, ध्यान मत, परेशान मत होना, ठीक है। कुछ बच्चों का कमेंट आता है, देखो मैं इंग्लिश भी बोल सकता हूं, मैं हिंदी भी, तो पॉइंट ये है कि हम ऐसे चीज़ों को, ऐसी भाषा का प्रयोग करें आपके सामने में जो आपके लिए ज़्यादा रिलेवेंट है, ठीक है। चलिए, जिसके पास नौकरी नहीं है और सक्रिय रूप से पिछले चार हफ्ते, यहां पे ध्यान रखिएगा, चार हफ्ते से काम खोज रहे हैं और वर्तमान में काम के लिए उपलब्ध भी है, वो बेरोजगार है। यहाँ पे थोड़ा सा इसको टेक्निकल बना दिया और एक टाइम फ्रेम डाल दिया। ध्यान रखिएगा, इस दोनों ही परिभाषा में जो डिफरेंस है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। यह कहता है कि तुम मांग, काम मांग रहे हो और तुमको काम नहीं मिल रहा है तो तुम बेरोजगार हो, ठीक है। और दूसरा क्या कहता है, दूसरा कहता है कि तुम काम मांग रहे हो पिछले चार हफ्तों से, पिछले चार हफ्तों से काम मांग रहे हो और आपको काम नहीं मिल रहा है, जो भी प्रचलित मजदूरी दर है उसी पे, उसी पे प्रचलित मजदूरी दर पे अगर पिछले चार हफ्तों से आप काम मांग रहे हैं और आपको काम नहीं मिल रहा है और आप काम करने के लिए तैयार हैं तो आप बेरोजगार हैं, क्योंकि आपको काम नहीं मिल रहा है। ये अमेरिकी श्रम सांख्यिकी बोर्ड के हिसाब से ये परिभाषा है, लेकिन नॉर्मली किताबों में और जब आप खंगालेंगे तो आपको इन्हीं दोनों परिभाषा पे आकर के अटक जाना होगा बहुत सारे परिभाषाओं के बीच में, जिसमें से एक है कि आप काम मांग रहे हैं लेकिन काम नहीं मिल रहा तो बेरोजगार है, और दूसरा चार हफ्तों तक, चार हफ्तों का मतलब पिछले एक महीने से आप काम मांग रहे हैं और काम नहीं मिल रहा है। चलिए ठीक है, आगे। बेरोजगारी दो प्रकार के हैं, दो प्रकार के बेरोजगारी की बात की गई है। जरा हम देखते हैं कि कौन कौन से प्रकार की बेरोजगारी है। एक बेरोजगारी है स्वैच्छिक और एक बेरोजगारी है अनैच्छिक, ठीक है। तो स्वैच्छिक बेरोजगारी जो है ना वो क्या है वो जरा हम बताते हैं। स्वैच्छिक बेरोजगारी है जिसमें आपको काम नहीं करना, मतलब आपको काम मिल भी रहा है लेकिन आपको काम नहीं करना है, स्वैच्छिक बेरोजगारी। आप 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 सब कुछ है, मतलब हो सकता है कि आप स्किल्ड भी हो, हो सकता है आपके पास हर आ, आ, वैसी आ, मतलब क्या बोलते हैं स्किल है या एजुकेशन है जो कि मार्केट में आप आप काम पा सकते हैं, लेकिन फिर भी आप काम नहीं कर रहे हैं तो आप स्वैच्छिक बेरोजगारी है। दूसरे अर्थों में बता दें कि आप ना तो स्किल है और ना कोई एजुकेशन ऐसा बेहतर है कि आप मार्केट में काम मिल सके, बावजूद इसके आप काम भी नहीं ढूंढ रहे हैं तो भी आप स्वैच्छिक बेरोजगारी है। मिला जुला कर ये कहे कि घर में धन संपत्ति ज़्यादा है, पैसा खूब है, बाबू पिताजी और माताजी और जो पेरेंट है उसने उनके पास बहुत धन संपत्ति है, तो तुमको काम करने की आवश्यकता नहीं है, तो स्वैच्छिक बेरोजगारी है। मतलब काम नहीं कर रहे हो, अपना मन से नहीं करेंगे काम, स्वैच्छिक बेरोजगारी है। इसमें और भी बातें आ जाती है स्वैच्छिक बेरोजगारी में, दो तीन तरीके की बात बताए। एक और बात समझ लो, वो बड़ा बेहतरीन बात है, वो ये है कि तुमको काम करने का मन है, तुमको, हालांकि वो बेरोजगारी के अगले प्रकार में आ जाएगा, लेकिन मैं आपको समझाऊं थोड़ा सा। तुमको काम करने का मन है, ठीक है, लेकिन जो मजदूरी दिया जा रहा है ना उस पर तुम काम नहीं करोगे, तो वो भी एक तरीके का स्वैच्छिक बेरोजगारी है कि चलो ठीक है, बाजार में प्रचलित मजदूरी दर पे आप काम करने को तैयार नहीं हैं, ठीक है, ठीक है ना, आपके मर्जी का अगर आपको मजदूरी मिला जाएगा तभी आप काम करेंगे, तो ये भी एक तरीके के स्वैच्छिक बेरोजगारी ही होता है। हालांकि बेरोजगारी के अलग-अलग प्रकारों में भी हम इसके ऊपर बात कर लेंगे। एक होता है अनैच्छिक बेरोजगारी। अनैच्छिक बेरोजगारी जिसको आमतौर पे हम बेरोजगारी कह सकते हैं कि भाई बाजार में जो भी प्रचलित दर है मजदूरी का, मजदूरी मतलब देखो एक बात समझ लेना, चाहे तुम कोई भी तरीके का नौकरी करो, होता नौकरी ही है, होता मजदूरी ही है। तो यही बात आपके इकोनॉमी में लिखा भी जाता है कि आपका जो लेबर कॉस्ट है, जो भी आपका कॉस्ट है, ठीक है, मार्केट में प्रचलित कॉस्ट है, प्रचलित मजदूरी दर है, अगर उस पर काम आपको नहीं मिल रहा है तो आप अनैच्छिक बेरोजगारी है। आप काम करने के लिए तैयार है, भैया पाँच रुपया दे दो हम काम करेंगे, हमको पैसा का ज़रूरत है, लेकिन फिर भी काम नहीं मिल रहा है, तो वो अनैच्छिक बेरोजगारी है। और स्वैच्छिक क्या है, हम पाँच रुपया में काम नहीं करेंगे, या मेरे बाप दादा के पास बहुत संपत्ति है, या हम खटिया पर बैठ के पूरा दिन भाषण करेंगे। ये सारी बातें यहाँ पे ध्यान रखिएगा। स्वैच्छिक और अनैच्छिक के बारे में हमने थोड़ा सा बात किया। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर ले, जो कि मैं आपको पहले ही बताऊं कि मैं एग्जाम की बात करूंगा, करता भी हूं, कि भारत में सबसे ज़्यादा किस प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है, तो संरचनात्मक प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है। इंग्लिश में इसको बोलते हैं स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट। भारत में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। कौन सा अनएम्प्लॉयमेंट? स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट। और ये भी भी आई है, पता नहीं कितने बार एग्जाम में पीछे क्वेश्चन पूछा है और आगे कितने बार को एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। तो भारत में किस प्रकार की बेरोजगारी? स्ट्रक्चरल। अब आप बोलेंगे सर स्ट्रक्चरल यानी कि संरचनात्मक बेरोजगारी होता क्या है, तो संरचनात्मक बेरोजगारी को हम अभी तुरंत देख लेंगे, परेशान होने की जरूरत नहीं है, बेरोजगारी तो आप समाप्त करके आ जाएंगे, ठीक है ना। तो ये इसका मतलब है कि हर चीज़ को हम आपको बताएंगे। तो मुझे लगता है कि आपको परिभाषा समझ में आ गया प्रोफेसर पीगू साहब का, और आपको यू बी एल एस यानी कि अमेरिकन श्रम सांख्यिकी बोर्ड की भी परिभाषा समाप्त हो गया। इसमें एक टेक्निकलिटी टेक्निकल चीज़ें जोड़ दी है जो कि है चार हफ्तों वाली बातें, ठीक है ना। एक महीना से तुम काम ढूंढ रहे हो लेकिन तुमको काम नहीं मिल रहा है, तुम बेरोजगार हो, तुम बैठ के भाषण करो अशोक के पेड़ के पास बैठ करके, ठीक है, या बरगद के पेड़ के पास बैठ करके। चलिए आगे बढ़ते हैं। Type of unemployment, type of unemployment, और हम उसी टाइप्स को ज़्यादा लिए हैं जो कि एग्जाम में पूछते हैं। बहुत सारे टाइप्स हैं लेकिन हम इंपॉर्टेंट पॉइंट को यहाँ पे कवर किए हैं, ध्यान रखिएगा। बहुत सारे टाइप्स हम पढ़ेंगे तो फिर बेरोजगारी बढ़ते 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 चला जाएगा, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। एक है डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट, प्रच्छन्न बेरोजगारी, प्रच्छन्न बेरोजगारी या डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट। और ये एग्जाम में इतना बार पूछा गया है कि एम वी वी आई है ये और स्ट्रक्चरल दोनों एम वी वी आई है, बहुत ज़्यादा क्या बोलते हैं महत्वपूर्ण है। तो ये है क्या, तो दरअसल ये क्या है, इसको बड़ा अच्छे तरीके से समझिए, मैं आपको आसान से समझा देता हूँ। ये क्या है कि मान के चलो कि ये एक शॉप है, ये एक क्या है, शॉप है।
या ये एक खेत है, आ, खेत है, खेत है, खेत है, ठीक है, दोनों से बात कर लेते हैं, ठीक है। इस शॉप का महीने में आमदनी है सौ रुपया, महीने में आमदनी है सौ रुपया, और भैया इस पे काम कर रहा है, भैया जो है ना इस पर जो है अपना योगदान दे रहा है। और इस खेत में सालाना इनकम मान के चलो कि हज़ार रुपया, खेती में जानते हैं कम इनकम होता है, तो सालाना इनकम कितना है, हज़ार रुपया। और इसमें पहले से आपके पिताजी लगे हुए हैं कि हम काम कर रहे हैं, आपके पिताजी लगे हुए पहले से। अब क्या है कि अब अब ध्यान देना, मेरी बात को बड़ा अच्छे तरीके से समझ लीजिए, पूरा परिभाषा आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा और एकदम जीवन भर याद रहेगा। उसके बाद क्या किया तुम कि तुम बोला भैया हम भी दुकान पर बैठेंगे, तो तुम भी जाकर के दुकान पे बैठ गया। भैया हम भी दुकान पर बैठेंगे, तो तुम भी जाकर के दुकान पे बैठ गया। और यहाँ पे पापा को बोले कि पापा हम भी काम करेंगे आपके साथ खेत में, तो तुम भी जाके खेत में काम करने लगा। लेकिन तुम्हारे आने के बाद भी जो महीने में इनकम था वो सौ रुपया ही है, और तुम्हारे जाने के बाद भी जो खेती से पैसा आ रहा था वो हज़ार रुपया ही है, सालाना है बेटा, ये सालाना है, ये मंथली है, चाहे जैसे जोड़ लो हज़ार रुपया ही है। तो इसका मतलब ये है कि तुम होते या तुम नहीं होते, यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, यानी कि पैसे के आमदनी में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ठीक उसी तरीके से दुकान पर तुम हो या नहीं हो, उस दुकान के इनकम पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाले है। तो तुम जो है ना क्या है, तुम है प्रच्छन्न बेरोजगार, यानी कि डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट के शिकार हो, क्योंकि तुम्हारे होने और नहीं होने से इनकम पे या आमदनी पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो दुनिया तो ये देख रही है कि तुम रोजगार में हो, छुपी हुई बेरोजगारी इसे बोलते हैं बेटा हिंदी में, छुपी हुई बेरोजगारी, छुपी हुई बेरोजगारी या छुपी बेरोजगारी, ठीक है। मतलब ये है बेटा कि तुम दुकान पर जाओ चाहे नहीं जाओ कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब दुकान पर गया है तो दुनिया तो ये कह रहा है अरे देखो दुकान पे चलने जाने लगा, अरे कि देखो खेत में जाने लगा, अभी जो है ना होशियार हो गया, पैसा देखो खेती कर रहा है, काम कर रहा है, या दुकान पे जा रहा है, पैसा कमा रहा है, परिवार में योगदान दे रहा है, ये सब। लेकिन अंदर की बातें क्या है, अंदर की बातें यह है कि कुछ नहीं है बेटा, net output, net output zero, net output zero. तुम जाओ या नहीं जाओ, तुम दुकान पर जाओ या पूरा दिन टपरी करो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तुम खेत में जाओ चाहे पूरा दिन जो है ना नहर पर बैठ करके और गपियाओ, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो अगर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है तो तुम काम करके भी बेरोजगार के श्रेणी में गिनती आते हो, जिसको प्रच्छन्न बेरोजगारी कहते हैं, छुपी हुई बेरोजगारी कहते हैं। अब आप बोलेंगे छुपी हुई क्यों? तो छुपी हुई इसलिए क्योंकि तुम्हारा दोस्त देखेगा तो कहेगा अरे कि देखो खेत में काम कर रहा है, मतलब मेहनती हो गया है, अब सुधर गया है, देखो दुकान पर जाने लगा है, मेहनती हो गया, सुधर रहा है। लेकिन सच्चाई क्या है, in the matter of finance nothing.
और इकोनॉमी हमेशा वित्त की बात करेगा, चीज़ों को यानी कि आपके रिसोर्स को, आपके मेहनत को, आपके दिमाग को, आपके विचार को, आपके बोल को पैसा से तौलेगा। तो पैसा नहीं आ रहा है तो इसका मतलब कुछ नहीं है, ठीक है। प्रच्छन्न बेरोजगारी यही है कि तुम काम करते हुए भी बेरोजगार हो, क्योंकि तुम्हारे काम करने और नहीं करने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। गोपाला वाला बात है। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब है एडुकेट अनएम्प्लॉयमेंट यानी कि शिक्षित बेरोजगारी। अच्छा एक बात यहाँ पे ध्यान रखिएगा, एग्जाम का क्वेश्चन जो आता है वो हमें आपको एक बार थोड़ा सा सॉल्व कर दे। एग्जाम का क्वेश्चन यह है कि सबसे ज्यादा प्रच्छन्न बेरोजगारी आप किस क्षेत्र में पाया जाता है, तो कृषि कार्य में पाया जाता है। और आप जानते हैं कि जहाँ पे एक लोग लगे हुए खेती में, वहीं पे चार लोग भी काम कर रहे हैं और सब के सब मेहनत कर रहे हैं और नेट आउटपुट उतना ही है जितना कि होना है। तो वहाँ पे भारत में ये सबसे ज़्यादा देखे जाते हैं एग्रीकल्चर में। दूसरे फील्ड में भी है, दूसरे जगह भी है, लेकिन ये सबसे ज़्यादा किसमें देखे जाते हैं? एग्रीकल्चर में, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगला बेरोजगारी के बारे में बात करेंगे, यानी बेरोजगारी के अगले प्रकार की बात करते हैं जिसको बोलते हैं एडुकेट अनएम्प्लॉयमेंट, शिक्षित बेरोजगारी। शिक्षित बेरोजगारी इसका मतलब क्या है कि बहुत ऐसे पढ़े लिखे जो कि काम पे नहीं है क्योंकि उनकी योग्यता नौकरी से मेल नहीं खाती। अब इस शिक्षित बेरोजगारी को जरा एक बार समझते हैं, थोड़ा अच्छे तरीके से समझिए। एक बहुत साल पहले एक बार इन्फोसिस के जो फाउंडर हैं आ, उन्होंने, नारायण मूर्ति साहब हैं, उन्होंने कहा था कि भारत में जो इंजीनियरिंग या भारत में जो एजुकेशन सिस्टम है उससे जो पास आउट होते हैं उसमें से 90 परसेंट किसी काम के नहीं है, यानी कि 90 परसेंट काम के नहीं है, ऐसा उन्होंने कहा था। 95 परसेंट से ज़्यादा डेटा उन्होंने बोला था, 95 परसेंट तक बोला था। तो जो भी है, यानी कि जो एजुकेशन सिस्टम है उससे जो पास आउट होकर के बाहर निकल रहे हैं बच्चे, वो इस काम के नहीं है कि बाहर जाकर के उनको नौकरी मिल सके जिस स्किल तक उन्होंने पढ़ाई किया है। जैसे इंजीनियरिंग की स्किल की पढ़ाई किया है तो उस तरीके के काम उनको मिल सके उसी पेमेंट पे, यानी उसी मजदूरी दर पे, ऐसा नहीं है। तो ये शिक्षित बेरोजगारी है। इंजीनियरिंग करके पाँच हज़ार रुपया महीना कमाना शिक्षित बेरोजगारी ही है, याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। तो उसमें से भी सबको नई नौकरी मिल पाती है। तो पॉइंट यहाँ पर यह है कि वैसे पढ़े लिखे लोग जो अल्प नियोजित है, जो कोई अल्प नियोजित है, क्योंकि आप पाँच हज़ार रुपया कमा रहे हैं ना, पचास हज़ार रुपया कमाना चाहिए, अल्प नियोजित है तो उनकी योग्यता नौकरी से मेल भी नहीं खाती है, यानी कि जो जो नौकरी में चाहिए योग्यता वो नहीं है। डिग्री होने से नहीं होता, स्किल जिसको बोलते हैं वो नहीं है आपके पास, तो आपको नौकरी नहीं मिलेगी। इसी को शिक्षित बेरोजगारी कहते हैं। और इसके कारण क्या है, तो दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली, यानी कि जो फॉल्टी एजुकेशन सिस्टम है हमारा, एजुकेशन सिस्टम भी फॉल्टी है, वहाँ पे टीचर्स जो रखे जाते हैं वो बेहतर तरीके से नहीं पढ़ाते हैं। यूनिवर्सिटीज़, खासकर जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी, उनका काम सिर्फ प्रॉफिट कमाना है, कागजों पे यूनिवर्सिटीज चलते हैं, रोज़ तो छापा पड़ता है, रोज़ तो जांच होते हैं, रोज़ तो यूनिवर्सिटीज़ के दर्जा को समाप्त किया जाता है।
रोज तो यूजीसी जो है ना कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बैन लगाते रहता है, गवर्नमेंट बैन लगाती रहती है, रोज़ तो ये चीज़ें हम लोग देख रहे हैं, गलत तरीके से सर्टिफिकेट जारी हो जाता है, ये सारी कहानी आप लोग समझते हैं। तो जब यूनिवर्सिटीज़ या कुछ इस तरीके के मामले से पढ़ाई निकल करके बच्चा आएगा, जो पढ़ने जाएगा लेकिन पढ़ाई पढ़ेगा नहीं और पूरा दिन मतलब पढ़ाई कर पढ़ाई के सिवा सब कुछ करेगा, कहने का मतलब पढ़ाई के सिवा यूनिवर्सिटीज़ में सब कुछ करेगा, पढ़ाई नहीं करेगा। और वहाँ जो प्रोफेसर्स हैं या जो भी वहाँ पे टीचर्स हैं वो भी पढ़ाने के सिवा सब कुछ करेंगे, तो फिर बच्चे भी तो वैसे ही निकल के आएंगे ना, और फाइनली आपके देश की इकोनॉमी में योगदान नहीं दे पाएंगे। तो जब देश की इकोनॉमी में योगदान नहीं दे पाएंगे तो उसको शिक्षित बेरोजगार कहेंगे, क्योंकि डिग्री वाइज तो वो शिक्षित है लेकिन नौकरी के लिए उसके पास स्किल नहीं है। तो दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली है या फिर वरीयता जो है ना कि हम अच्छा नौकरी करेंगे, छोटी नौकरी नहीं करेंगे, इंजीनियरिंग कर रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं लेकिन छोटी नौकरी नहीं करेंगे, या कौशल की कमी है, तो ये सब इसके मुख्य जिम्मेवार है शिक्षित बेरोजगारी के को लेकर के। ये बात आप अच्छे तरीके से समझिएगा। हाँ, भारत सरकार ने नई शिक्षा नीति लेकर के आया है, तो उस नई शिक्षा नीति में बहुत सारी बातें की गई है। तो लेकिन अगर मेंटालिटी इल नहीं हो, मतलब बीमार मानसिकता के लोग अगर नहीं हो वहाँ ब्यूरोक्रेट्स पे, और जिस तरीके की नीतियाँ हैं अगर उसको सही तरीके से इम्प्लीमेंट कर दिया जाए तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, आगे निकल जाएगा। लेकिन सच्चाई ये है कि बहुत सारी खामियां आपके एजुकेशन सिस्टम में है, खास करके बिहार और यूपी वगैरह में जो संविदा के टीचर्स वगैरह हैं, बच्चों का पूरा हाल ख़राब करके रख दिया है एकदम। मतलब बिहार के बारे में तो बोला जाता है कि वहाँ शिक्षा नीति इतना बर्बाद कर दिया है शिक्षा का कि जिसका कोई हिसाब नहीं है, मतलब हर तरीके की बर्बादी है। हाँ, दिल्ली में गवर्नमेंट स्कूल के लिए थोड़ा सा दिक्कत था, लेकिन आज जो अरविंद केजरीवाल जी की सरकार आई उन्होंने अच्छा काम किया, तो जहाँ अच्छा काम किया वहाँ पे आपको तारीफ करना भी पड़ेगा। या फिर जो भारत सरकार ने नई शिक्षा नीति लेके आया उसमें अच्छी अच्छी बातें हैं तो वो उसकी तारीफ होनी चाहिए। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा, शिक्षित बेरोजगारी को लेकर के हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मौसमी बेरोजगारी, ये मौसमी बेरोजगारी क्या होता है और साइक्लिक बेरोजगारी क्या होता है, ये दोनों आपको देखने में एक जैसा लगेगा, समझाने के समय मैं कुछ चीज़ों को अंतर करके आपको समझाने की कोशिश करूंगा। मौसमी बेरोजगारी का मतलब ये होता है बेटा कि कुछ ही वर्ष के कुछ ही मौसम में आपको नौकरी मिलेगा, उसके बाद नहीं मिलेगा। एग्जाम्पल आपको बताते हैं कि जब गेहूं की कटाई की सीजन आएगी, जो कि अगले महीने से आ जाएगी, यानी कि आप देख लेंगे कि मार्च अप्रैल गेहूं के कटाई का सीजन होता है, ठीक है, यानी कि रबी फसल के एंड डेट होते हैं, तो वहां पे गांव में रोजगार मिल जाएगा। उसके बाद गांव में रोजगार नहीं मिलेगा, सीधे धान के रोपनी के समय रोजगार मिल सकता है गांव में। उसके बाद तो गेहूं के कटाई का सीजन एक रोजगार का कारण बन जाता है गांव में, तो वहाँ पे जो काम करेंगे उसको उस समय काम मिलेगा, उसके बाद काम नहीं मिलेंगे, इसको बोलते हैं मौसमी बेरोजगारी, ठीक है। एक दूसरा, गर्मियों के छुट्टी पे कोई सर्टेन जगह पे जहाँ पे लोग घूमने जाते हैं तो वहाँ पे लोग घूमने के लिए जाएंगे एक सर्टेन टाइम पे, जैसे गर्मी की छुट्टी पे, उसके बाद नहीं जाएंगे तो वहाँ पे जो काम चलेगा वो मौसमी काम चलेगा, यानी कि मौसम के अनुसार वहाँ पे रोजगार मिलेगा, फिर नहीं मिलेगा। उसी तरीके से फर्ज जब भी छुट्टियों का एक दिन होता है और छुट्टियों के दिन में जो रोजगार जनरेट होता है एक्स्ट्रा, उसको मौसमी बेरोजगारी कहते हैं, ठीक है। ये बात समझ में आ रहा है ना? तो ध्यान रखिएगा, जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल भी मैंने आपको बताया, जैसे कृषि में हॉलीडे रिजॉर्ट यानी कि छुट्टी, गर्मियों की छुट्टी में हम जाते हैं, ठीक है। आइस फैक्ट्रियाँ गर्मी में जानते हैं, आइस फैक्ट्रियों की जो बर्फ़ है वो बहुत ज़्यादा, बचपन में थे हम लोग मलाई बर्फ़ बोलते थे, मलाई बर्फ़, मलाई बर्फ़, तो मलाई बर्फ़ हम लोग बचपन में खाते थे। अब जब ठंडा आ गया तो मलाई बर्फ़ तो बिकेगा नहीं, आ, क्या बोलते हैं, बरसात आ गया तो मलाई बर्फ़ तो बिकेगा नहीं, तो नहीं बिकेगा तो मलाई बर्फ़ जो फैक्ट्री वाला है वो अपना उत्पादन बंद कर देगा, फिर गर्मी आएगा फिर से उत्पादन बढ़ जाएगा, या उत्पादन बहुत कम कर देगा और उत्पादन फिर बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो मौसमी बेरोजगारी के लेकर के आप समझ सकते हैं, और इसको समझना बहुत आसान है। आप अगर आप कृषि से हैं तो समझ रहे हैं, आप शहर में रहते हैं तो आइस फैक्ट्रीज वगैरह की चीज़ों से आप समझ सकते हैं। अब आजकल क्या फैशन चल गया है कि एकदम कड़ाके की ठंडी है दिल्ली में, एकदम दिल्ली की ठंडी तो आप समझ रहे हैं कैसी होती है। हमारे उत्तर भारत की ही ठंडी बहुत, मतलब आप पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, यूपी, बिहार तक की ठंडी जो है ना एकदम ऐसा होता है कि हाड़ का कपा देने वाला, और उसमें लोग जो है ना फैशनेबल शहर में शाम में निकलेंगे नौ दस बजे रात में, साढ़े आठ नौ बजे, और आइसक्रीम खाएंगे, खास करके लड़कियां, महिलाएं। तो देखो ये अपवाद जो है ना हर जगह है, तो बीमारी भी हर जगह है, ठीक है ना। तो इसको लेकर के हम इससे जोड़ेंगे नहीं, ठीक है ना। ये कुछ कुछ होते हैं जो अलग लेवल के लोग होते हैं जिनका ऊपर वाला महला जो है ना कुछ अलग लेवल से काम करता है, ठीक है। चलिए, तो सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट की बात कर लिए, मौसमी बेरोजगारी की बात हम लोग यहाँ पे कर लिए। साइक्लिक अनएम्प्लॉयमेंट यानी कि चक्रीय बेरोजगारी, ये चक्रीय बेरोजगारी क्या है? ये भी एक तरीके का सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट की तरह ही आपको लगेगा, लेकिन इसमें कुछ पॉइंट टेक्निकली ये है, उसको समझिए कि नियमित अंतराल पर व्यापार चक्र के कारण, ये भी तो व्यापार चक्र है, आइस की फैक्ट्री भी तो व्यापार चक्र है, तो यहाँ पे आपको कुछ सिमिलैरिटी दिखेगा, लेकिन अंतर मैं बताऊंगा, ठीक है। व्यापार चक्र के कारण व्यवसायिक गतिविधियों में क्या होता है, कमी आ जाती है, जिसके कारण बेरोजगारी हो जाती है। तो ये एक मौसम में परिवर्तन के कारण भी ये कमी आ सकती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे साइक्लिक बेरोजगारी में सबसे ज्यादा जो ध्यान देने वाली बात है वो देखते हैं आ, क्या बोलते हैं, व्यापार में मंदी आना, इसको ऊपर ज्यादा ध्यान देते हैं। जैसे आर्थिक सुस्ती या आर्थिक मंदी आना, तो ये आर्थिक सुस्ती और आर्थिक मंदी जो है ना, इसको साइक्लिक अनएम्प्लॉयमेंट में ऐड कर लेते हैं, क्योंकि वो आर्थिक मंदी, सॉरी हाँ साइक्लिक अनएम्प्लॉयमेंट, क्योंकि वो आर्थिक मंदी और आर्थिक सुस्ती बहुत दिनों के पूरा व्यापार के इल प्रैक्टिस के कारण होता है ना, किसी किसी देश में नीतियां ऐसी बन जाती है या फिर लोग जो प्रशासन में बैठे हुए हैं वो कुछ इस तरीके के कार्य करने लगते हैं, या फिर प्रशासन से इतर जो ब्लैक मार्केट है वो पैरेलल इस तरीके से काम करने लगते हैं कि मेन स्ट्रीम के इकोनॉमी में प्रॉब्लम आ जाता है, या सुस्ती आ जाएगी, मंदी आ जाएगी, तो वैसे हालात में जो बेरोजगारी है वो बढ़ जाएगा। जैसे एग्जांपल बताते हैं आपको, अभी कोरोना चल रहा है तो कोरोना में हमारा आर्थिक मंदी या सुस्ती का दौर है, तो देश में या दुनिया में बेरोजगारी ऊपर बढ़ा हुआ है। हाँ ठीक है, धीरे धीरे कंट्रीज पूरा दुनिया वापस आ रही है, यानी कि इससे उबर रही है, तो रोजगार भी जनरेट हो रहा है, ये बात भी आपने जरूर सुना होगा। लेकिन सच्चाई ये भी है कि कोरोना के दौरान रोजगार जनरेट नहीं हुआ था, बल्कि रोजगार बहुत सारा कम हो गया था, बहुत सारे लोग तो बर्बाद हो गए हैं कोरोना के दौरान, ये भी बात आपको मालूम होगा और ये भी बात आप कहीं ना कहीं सुन रहे होंगे जरूर। तो ये साइक्लिक अनएम्प्लॉयमेंट में हम इसको जोड़ सकते हैं कि कुछ वजहों से, चाहे आर्थिक मंदी आ गई, कुछ वजहों से अर्थव्यवस्था में सुस्ती आ गई है, तो वो बेरोजगारी कर दिया। अब ये वजह कैसे क्या हो सकता है, तो मैंने बताया कोरोना का भी काल चल रहा है तो कोरोना एक वजह बन सकता है, या इल प्रैक्टिसेस यानी कि गवर्नमेंट के अच्छे नीति नहीं है तो उसके कारण मार्केट में मंदी आ सकता है, या फिर पैरेलल मार्केट ब्लैक मार्केट खड़ा हो रहा है तो वो भी मार्केट को इफेक्ट करता है, तो उसके कारण भी मंदी आ सकती है, या उसके कारण भी अर्थव्यवस्था में प्रभाव डाल सकता है, तो ये भी एक बेरोजगारी के कारण बन सकता है। ठीक है, मार्केट इन्फ्लेशन, जो मार्केट में बहुत सारा पैसा आ जाए तो बहुत सारा पैसा, देखो इन्फ्लेशन रोजगार को बढ़ाता है, ये बात हम आपको इन्फ्लेशन में पढ़ाएंगे, है ना, फिलिप्स साहब ने बोला था, लेकिन बहुत हायर इन्फ्लेशन रोजगार को नहीं बढ़ाएगा। एक सर्टेन लिमिट तक इन्फ्लेशन जो है ना रोजगार को इंक्रीज करता है, लेकिन हायर लेवल के इन्फ्लेशन रोजगार को इंक्रीज नहीं करता है। अब ये टेक्निकल बात हम आपको पूरा का पूरा चार्ट बना करके और फिलिप्स कर्व बना करके आपको समझाएंगे, तो उस समय एकदम खोपड़ी में नहीं दिल पे बैठ जाएगा और कभी नहीं भूलोगे। यहाँ पहले समझो साइक्लिक, तो सीजनल और साइक्लिक को हमको लगता है कि आपको समझ में आ गया। सीजनल मतलब मौसम के हिसाब से, मौसम बदल गया बेरोजगारी बदल गया, लेकिन साइक्लिक क्या है, अर्थव्यवस्था में किसी तरह का समस्या आ गया तो बेरोजगारी हो गया। तो ये दोनों में अंतर है। यहाँ अर्थव्यवस्था में समस्या नहीं आई है सीजनल में, दरअसल सीजन चेंज हो गया तो उस चीज की कमी हो गई। अगर कटाई का सीजन खत्म हो गया तो अब कहाँ हम मजदूर लगाएं, अगर मलाई बर्फ का सीजन समाप्त हो गया तब हम बर्फ बना के क्या करें, कहाँ यूज होगा, तो वहां पे आप ध्यान दीजिएगा कि बेरोजगारी हो सकती है, लेकिन जब मंदी ही आ गई है तो वो साइक्लिक बेरोजगारी है। अंतर मुझे लगता है समझ में आ गया होगा, कमेंट करना अंतर।
चलिए ठीक है, और जो भी बेरोजगारी मैं बता रहा हूं और इतना समझा रहा हूं इसलिए क्योंकि ये सारे बेरोजगारी पे एग्जाम के क्वेश्चन आए हैं, तो मैं उन्हीं बेरोजगारी को इसमें इंक्लूड किया हूं, टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट को, जिससे एग्जाम का क्वेश्चन बना है, तो इसको बात आप अच्छे तरीके से समझिएगा। चलिए, एक है फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट। फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट बहुत बढ़िया अनएम्प्लॉयमेंट है। बढ़िया एम्प्लॉयमेंट इसलिए मैं बोल रहा हूं, देखो बेरोजगारी में कहीं बढ़िया होता है क्या, लेकिन ये बढ़िया मैंने इसलिए बोला क्योंकि आप काम में थे पहले से, है ना। मान के चलो कि आप ए कंपनी में काम कर रहे हो या ए नौकरी कर रहे हो, ए नौकरी, और आपको बी नौकरी पाने के लिए आपने ए नौकरी छोड़ दिया, तो ए से बी के शिफ्ट होने के बीच में जितना भी आपको समय मिला वो आपका फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट कहलाएगा, फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट। मैं फिर से एक बार बताऊं, एक बार ध्यान से रखिएगा कि अगर आप टाटा में काम कर रहे हैं, अब आपका काम मन कर रहा है कि हम रिलायंस में करें, तो टाटा छोड़ करके अगर आप रिलायंस में स्विच हो रहे हैं, जिसको जॉब को स्विच करना कहते हैं, तो जितना समय आपको उस स्विच में लगा, यानी कि स्विच को ऑन ऑफ करने में जितना समय लगा, वो आपका फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट में गिनती होती है। चलिए और बताते हैं, कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो प्राइवेट जॉब कर रहे होते हैं, यानी कि निजी क्षेत्र में नौकरियां पा गए हैं और वहां पे ठीक-ठाक तरीके से अपनी नौकरी कर रहे हैं, लेकिन अब उनको काम क्या करना है, उनको मन कर रहा है कि हम गवर्नमेंट के क्षेत्र में यानी कि सार्वजनिक क्षेत्र में जाकर के नौकरी करें। तो जब ऐसा मन उन्होंने वो बनाते हैं और फिर एक कंपटीशन, क्योंकि गवर्नमेंट के जॉब में तो आप जानते हैं कि परीक्षाओं का एक दौर चलता है और उस परीक्षाओं के दौर में चीज़ों को सिलेक्ट करके और उसके बाद फिर आप गवर्नमेंट के काबिल बनते हैं, तो उस तैयारी के दौरान जितना समय आपको लगता है गवर्नमेंट जॉब पाने में, उसके बीच के पूरे पीरियड को फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं। ठीक है, उसको क्या कहते हैं? फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट, क्योंकि आप एक नौकरी कर रहे थे उसको छोड़ करके दूसरे नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, तो फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट है। सिंपल बात है, ठीक है ना, पक्का। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अब अगला है संरचनात्मक बेरोजगारी, और ये एग्जाम का क्वेश्चन आप जानते हैं कि बना है अपने एग्जामिनेशन में और एम भी भी आई है। हालांकि इससे पहले भी जितने भी मैंने पूछा है सारे के सारे एग्जाम के क्वेश्चन बने हैं। पहले बहुत बार स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट पे क्वेश्चन पूछ चुका है। अगर आपको सिर्फ सिंपल क्वेश्चन का आंसर देना है तो ये क्या होगा कि भारत में किस प्रकार की बेरोजगारी सबसे ज़्यादा है, तो संरचनात्मक प्रकार की बेरोजगारी भारत में सबसे ज़्यादा है। Structural unemployment is maximum in India, ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा, अपने कॉपी में इंक्लूड लिख लीजिएगा, ठीक है। हालांकि नोट्स तो आपको मिलेगा और आप ये बात जानते हैं। ये है क्या, तो दरअसल किसी भी देश के आर्थिक ढांचे में जो परिवर्तन होता है और इस प्रकार जो बेरोजगारी उत्पन्न होता है, तो उसको जो है ना संरचनात्मक संरचनात्मक बेरोजगारी कहा जाता है। किसी देश के आर्थिक ढांचे में आमूलचूल परिवर्तन के कारण इस प्रकार की बेरोजगारी उत्पन्न होती है और ये परिवर्तन या तो किसी कारक की आपूर्ति या उत्पादन के कारक की मांग को प्रभावित कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर बताते हैं, मान के चलिए एक एग्जाम्पल आपको बताते हैं संरचनात्मक बेरोजगारी में। पहले क्या होता था कि आ, ये इसको आप टेक्निकली भी समझ सकते हैं कि जिसको हम तकनीकी बेरोजगारी भी कहते हैं। तो पहले क्या होता था कि मुनीम जी वगैरह काम करते थे या फिर जो बड़े बड़े फैक्ट्रीज था उस फैक्ट्रीज में मैनुअल वर्क ज़्यादा होता था। अब इकॉनमी का एक नई चरण शुरू हो गया है और इकॉनमी के एक नए चरण में नई नई इम्प्लीमेंटेशन होने लगा है, रोबोट वगैरह आने लगे हैं, है ना, रोबोट से काम ज़्यादा होने लगा है या फिर नई नई टेक्नोलॉजी आ गई है, डिजिटलाइजेशन की प्रोसेस शुरू हो गया है। तो वैसे में जो लोग बेरोजगार हो रहे हैं वो संरचनात्मक बेरोजगारी के शिकार है। वो क्या है, संरचनात्मक बेरोजगारी के शिकार है। समझ गए ना, आर्थिक ढांचे में परिवर्तन हो रहा है ना, ठीक है। आप देख रहे हैं कि किस तरीके से आप पेमेंट, पहले कैश का पेमेंट होता था, आप अब पे, फोन पे और भीम यूपीआई, भारत पे और पता नहीं क्या क्या चल रहा है। तो ये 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 भी एक तरीके का परिवर्तन है, ये बात आप समझ रहे हैं। दूसरा क्या है कि पहले मुनीम जी वगैरह काम करते थे दुकानों पर, बड़े बड़े दुकानों पर, अब टैली वगैरह जो क्या बोलते हैं फाइनेंशियल वो है सॉफ्टवेयर है, वो अब पूरा का पूरा काम करती है किसी भी गवर्नमेंट के, या फिर पर्सनल सॉफ्टवेयर बनवा लेते हैं लोग। तो ये यहाँ पर भी आपको देखिए परिवर्तन दिखाई दे रहा है। अगर आप बड़े बड़े फैक्ट्री में चले जाएँ तो वहाँ पर पहले कारीगर ज़्यादा काम करते थे, अब वहाँ पर रोबोट लगाना शुरू कर दिया है, तो ये भी कहीं ना कहीं प्रभाव करता है। तो इसको एक तरीके के तकनीकी परिवर्तन भी कह सकते हैं और जिसको टेक्निकल अनएम्प्लॉयमेंट में भी रखते हैं। लेकिन ये संरचनात्मक बेरोजगारी का भी एक पॉइंट है जिसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा, स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। एक तो यहाँ पे मैंने आपको अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में बात किया है। अब <clears throat> अनएम्प्लॉयमेंट में आगे अगला पॉइंट क्या कहता है, एक ओकुन साहब है, ओकुन प्रोफेसर है। मैंने यहाँ पे दो प्रोफेसर का नाम लिया, प्रोफेसर पिगू, पिगू, ये पिगू जी क्या कहते हैं कि तुम नौकरी मांग रहे हो लेकिन तुमको नौकरी नहीं मिल रहा है और तुम काम करने के लिए तैयार हो, तो वो बेरोजगार है। ओकुन साहब क्या कहते हैं कि अगर किसी देश के जीडीपी में चार परसेंट की बढ़ोतरी होती है तो बेरोजगारी दर में एक प्रतिशत की कमी आएगी। ये ओकुन्स लॉ बोला जाता है, ओकुन्स का नियम। क्या कहता है कि अगर जीडीपी, अगर मैं इसको अच्छे तरीके से बनाऊं, एक आ, आ, क्या बोलते हैं ग्राफ पे आपको समझाऊं, तो ये ग्राफ है, ये क्या है, ग्राफ है, और ये आपका जीरो है, और ये है आपका जीडीपी, और ये है आपका क्या बोलते हैं अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है, ये अनएम्प्लॉयमेंट है, ठीक है। एक्स वाई एक्स समझ में आ रहा है। अब क्या कह रहा है कि मान के चलो कि जीडीपी है दो परसेंट और जीडीपी दो परसेंट से हो गया छः परसेंट, तो जब दो परसेंट जीडीपी था तो बेरोजगारी दर जो था ना वो था पाँच परसेंट, मैं दूसरा कलर कर दूं, वो था पाँच परसेंट, लेकिन जब छः परसेंट जी डी पी हो गया तो बेरोजगारी दर कितना हो गया, चार परसेंट, यानी कि छः परसेंट में चार परसेंट और दो परसेंट में, दो परसेंट का ये इससे करूं, दो परसेंट में पाँच परसेंट। ये आप ग्राफ को समझ सकते हैं, यानी कि जीडीपी में इंक्रीमेंट जो है ना अनएम्प्लॉयमेंट में डिक्रीमेंट लाती है, इस बात को समझिएगा। और अगर इसका कर्व बनाएंगे, मैप खींच के उसके बाद कर्व बना रहा हूं मैं, तो ये कर्व कुछ ऐसा आएगा, ठीक है, ये कर्व क्या कुछ ऐसा आएगा। तो ध्यान रखिएगा इस बात को थोड़ा सा, है ना, ये कर्व चूँकि मैं इस तरीके से बना रहा हूँ, एक मैनुअल तरीके से, सही तरीके से अगर आप बनाएंगे तो अच्छे तरीके से ये बनेगा, तो इसको भी आप अच्छे तरीके से समझिएगा, ठीक है। तो ओकुन साहब क्या कहते हैं कि अगर जीडीपी में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी होती है, चार प्रतिशत की बढ़ोतरी होती है, देख रहे हैं आप, तो बेरोजगारी दर में कितने परसेंट की कमी आएगी, एक परसेंट की कमी आएगी बेरोजगारी दर में। ये चार है और ये पाँच है, एक परसेंट की कमी आएगी, अनएम्प्लॉयमेंट है, जीडीपी रेट है, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि भारत के कौन से क्षेत्र में कितना रोजगार प्राप्त है, कौन से क्षेत्र में कितना भारत की आबादी इन्वॉल्व है काम में। तो प्राथमिक क्षेत्र में आप जान रहे हैं, जो कि जिसको प्राथमिक क्षेत्र किसको बोलते हैं, एग्रीकल्चर, एग्री क्षेत्र और प्लस एसोसिएट, ठीक है। तो कृषि और उससे एसोसिएट क्षेत्र में भारत के छियालीस परसेंट जो आबादी है वो इंक्लूड है। उसके बाद द्वितीय क्षेत्र जिसको सेकेंडरी सेक्टर बोलते हैं, जिसको हम इंडस्ट्रियल सेक्टर बोलते हैं, जिसको हम मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर बोलते हैं, औद्योगिक क्षेत्र बोलते हैं, वहाँ पे लगभग बाईस परसेंट आबादी जो है ना काम में इन्वॉल्व है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली। और तृतीय क्षेत्र जिसको हम सर्विस सेक्टर बोलते हैं, सर्विस सेक्टर जिसको हम सेवा क्षेत्र भी बोलते हैं, यहाँ पे बत्तीस प्रतिशत आबादी जो है ना काम पे लगा हुआ है, बत्तीस प्रतिशत आबादी यहाँ इससे इन्वॉल्व है। तो आप सब देख रहे हैं कि अभी भी आपके देश में जो सबसे ज़्यादा कामगार है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, आप देख रहे हैं कि आपके देश में जो सबसे ज़्यादा काम करने वाला है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, वो किस क्षेत्र में है, प्राथमिक क्षेत्र, मतलब कि कृषि में है, इन्वॉल्व है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। तो एग्रीकल्चर यानी कि अगर हम इंडस्ट्री वाइज बात करें तो एग्रीकल्चर अपने देश में सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला क्या है, क्षेत्र है एग्रीकल्चर, जिसको हम प्राथमिक क्षेत्र कहते हैं। और ये एग्जाम का क्वेश्चन बना है कि एग्रीकल्चर आपके देश में सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला क्या है, क्षेत्र है। हो गया एक। दूसरा पॉइंट यहाँ भी एग्जाम का क्वेश्चन एक और बनेगा कि इंडस्ट्रियल सेक्टर में सबसे ज़्यादा, इंडस्ट्रियल सेक्टर में सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला उद्योग कौन सा है, तो उसमें टेक्सटाइल उद्योग है, कपड़ा उद्योग। ध्यान रखिएगा, कपड़ा उद्योग सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला उद्योग है, कपड़ा उद्योग।
ठीक है, कपड़ा उद्योग सबसे ज़्यादा क्या है, रोजगार देने वाला उद्योग है, textile, textile, textile industry, industry है ना, मैक्सिमम, मैक्सिमम एम्प्लॉयमेंट, ठीक है, याद रखिएगा। और ये क्वेश्चन एग्जाम का बना है, इसको एकदम वीवीआई करके आप मान लीजिए, वीवीआई कई बार क्वेश्चन एग्जाम में आया है, वीवीआई करके मान लीजिए, ठीक है ना। तो ये बात मैंने दो बातें बताई, दो तीन बातें। पहली बात तो ये है कि ओकुन साहब क्या कहते हैं कि अगर आपके चार परसेंट जीडीपी में बढ़ोतरी होती है तो बेरोजगारी दर आपका एक परसेंट कम होगा, ठीक है। और इन्फ्लेशन के साथ जो रिलेशन है अनएम्प्लॉयमेंट का, वो भी हम यहाँ पे देखेंगे फिलिप्स कर्व के साथ। ये ओकुन साहब के साथ हमने यहाँ पे इसको बना दिया। उसके बाद हम क्या देखेंगे कि प्राथमिक क्षेत्र में सबसे ज़्यादा रोजगार जनरेट है या रोजगार में लोग लगे हैं डायरेक्टली इनडायरेक्टली, और इसी क्षेत्र में सबसे ज़्यादा क्या है, सबसे ज़्यादा क्या है, डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट है। इसी क्षेत्र में सबसे ज़्यादा छुपी हुई छुपी हुई बेरोज बेरोजगारी है, इसी क्षेत्र में सबसे ज़्यादा छुपी हुई बेरोजगारी है। देखने से पता चल रहा है ना, पचास प्रतिशत आबादी आपका एक क्षेत्र में है, तो आप समझ रहे हैं ना। उसके बाद अगर इंडस्ट्रियल सेक्टर में बात करें तो सबसे ज़्यादा रोजगार कौन देता है, तो कपड़ा उद्योग सबसे ज़्यादा रोजगार देता है, ठीक है। तो बेरोजगारी में हम यहीं पे रोकते हैं, बेरोजगारी हमारा यहाँ पे समाप्त होता है। आज आपका बेरोजगारी हम समाप्त कर दिए हैं। एक बेरोजगारी से एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछेगा वो सब बता दिए हैं, ध्यान रखिएगा। छुपी हुई बेरोजगारी से एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं, संरचनात्मक बेरोजगारी से एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं, फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट से भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है, साइक्लिक और सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे हैं छुपी हुई बेरोजगारी और संरचनात्मक बेरोजगारी से। क्वेश्चन छुपी हुई बेरोजगारी से ये पूछे हैं कि ये किस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा दिखाई पड़ता है, तो एग्रीकल्चर क्षेत्र, जिसको हम प्राथमिक क्षेत्र भी कहते हैं, और सबसे ज़्यादा रोजगार भी एग्रीकल्चर क्षेत्र या प्राथमिक क्षेत्र ही प्रदान करती है, या सबसे ज़्यादा लोग इसी पे डिपेंडेंट है। डायरेक्टली इनडायरेक्टली शब्द का प्रयोग मैं बार बार करता हूं, तो इसको भी आप समझिएगा। उसके बाद अगर इंडस्ट्रियल सेक्टर में बात करें तो सबसे ज़्यादा रोजगार हमारा कपड़ा उद्योग प्रदान करता है इंडस्ट्री के अंदर में, ठीक है। तो यहाँ पे हम बेरोजगारी को समाप्त करते हैं और आगे हम बढ़ते हैं गरीबी की तरफ। तो आज गरीबी को भी निपटा ही दे, ठीक है। चलिए, पॉवर्टी, गरीबी क्या होता है, गरीबी क्या है, तो ध्यान रखिएगा गरीबी का बड़ा ही एक सिंपल परिभाषा है जो कि हमने यहाँ पे लिखा है, उसको मैं आपको समझाता हूँ। देखो जो लिखा हुआ है ना वो मैं देख के पढ़ भी लेता हूँ, किस लिए, ताकि आपके साथ एक इंटरेक्शन हो, लेकिन समझाने के समय मैं आपकी तरफ ज़्यादा देखता हूँ, क्योंकि ज़रूरी ये है कि मैं जो लिखा हूँ और जो मैं समझा रहा हूँ उसमें एक, एक तारतम्यता हो और मैं बेहतर तरीके से आप तक उसको बता पाऊँ, ठीक है। और वो ये है, गरीबी क्या होती है, तो वैसा हर व्यक्ति वैसा हर व्यक्ति कि जीवन के न्यूनतम आवश्यकता को पूरा न कर सके, वैसा हर व्यक्ति जो अपने जीवन के न्यूनतम आवश्यकता को पूरा न कर सके वो गरीब है। पूरा कैसे नहीं कर सकता है? क्योंकि उसके पास पैसे नहीं है। यही बात कहा था, यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि कोई भी व्यक्ति गरीब इसलिए है क्योंकि वो गरीब है, या गरीब इसलिए गरीब है क्योंकि वो गरीब है। ये शब्द भी आपने परिभाषा जरूर सुना होगा, गरीब इसलिए गरीब है क्योंकि वो गरीब है। तो ध्यान रखिएगा, चूंकि वो गरीब है यानी कि उसके पास पैसे नहीं है, क्योंकि वो कमज़ोर है, इसलिए अपने न्यूनतम आवश्यकता को पूरा नहीं कर रहा है। अब आप बार बार बोलेंगे सर न्यूनतम आवश्यकता, जिसको बोलते हैं मिनिमम जो आ, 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 उसका फैसिलिटीज है उसको पूरा नहीं कर पा रहा है, जिसको क्या बोलते हैं आधारभूत आवश्यकता, ठीक है ना, मिनिमम जो नीड है। तो मिनिमम नीड क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। मिनिमम नीड आप लोग बचपन से सुने होंगे, रोटी, रोटी है ना, कपड़ा, रोटी, कपड़ा, मकान, मकान, दो और इसमें इंक्लूड कर लीजिए, हेल्थ, हेल्थ, और एक और इंक्लूड कर लीजिए एजुकेशन। ध्यान रखिएगा ये मिनिमम आवश्यकता की चीज है, यानी कि खाना, कपड़ा, मकान, स्वास्थ्य, स्वास्थ्य और शिक्षा, ये आपके मिनिमम नीड है। अगर आप इसको पूरा नहीं कर पा रहे हैं तो आप गरीब हैं। मुझे लगता है कि आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। और बेरोजगारी गरीबी ऐसी चीज़ है जो एकदम आसानी से समझ में आ जाता है और एग्जाम में बिना रिवीजन के चले जाओगे तो भी आपको बन जाएगा। बस आप मेरे वीडियो को अच्छे तरीके से देख लीजिए, और ये विश्वास मैं दिलाता हूँ, एकदम नहीं रिवीजन करना, ठीक है, और चले जाना एग्जाम में, एकदम ना बने तो फिर, ठीक है। चलो, जिसके पास मिनिमम तो वो गरीब है। अब यहाँ पे देखिएगा कि इसको भी दो भागों में बांटा, एक सापेक्षिक गरीबी और एक निरपेक्ष गरीबी। इसको इंग्लिश में पढ़ना थोड़ा आसान हो जाता है, रिलेटिव पॉवर्टी और एब्सोल्यूट पॉवर्टी। तो एब्सोल्यूट पॉवर्टी और रिलेटिव पॉवर्टी क्या होता है वो हम बताते हैं। तो जो एब्सोल्यूट पॉवर्टी है वो यही है, है ना, वो यही है जो कि मैंने ऊपर में किया। एब्सोल्यूट पॉवर्टी मतलब होता है कि एकदम नहीं, सच में वो गरीब है, सच वाला गरीब जिसको बोलते हैं ना, सच वाला गरीब। तो एब्सोल्यूट पॉवर्टी क्या है? सच वाला गरीब है कि तुम सच्चों के गरीब है, फटा हुआ कपड़ा है, खाना नहीं मिल रहा, सुबह में खाएगा शाम में खाएगा पता नहीं, उसके बच्चे भी खाना नहीं खा रहा है, बेहतर एकदम बुरा हाल है, ठीक है ना। स्वास्थ्य और शिक्षा छोड़ो, खाना नहीं मिल रहा है, घर तो छोड़ो, खाना नहीं मिल रहा है, खाना अगर किसी तरीके से मिल भी गया किसी के दया दृष्टि से तो कपड़े नहीं है, बस उसके बच, आप गरीबों को दे, आप आप देखिए जो बहुत ज़्यादा गरीब है, आप इंटरनेट आपके पास में, आपके आसपास लोग को थोड़ा सा एनालाइज कीजिए, उनके कपड़े नहीं है, उनके पास कपड़े नहीं है, किसी तरीके से कोई कपड़ा दे दिया है तो घर क्या है, किसी पन्नी वन्नी किसी तरीके से कोई प्लास्टिक वगैरह से ढक लिया या कहीं भी सो लिया, कैसे भी अपना जीवन बिता रहा है, कोई घर बार नहीं है। अगर इंदिरा आवास या जो प्रधानमंत्री आवास योजना आजकल चल रहा है, जिसका नाम चेंज कर दिया प्रधानमंत्री जी ने, इंदिरा आवास योजना को प्रधानमंत्री आवास योजना कर दिया, तो अगर आवास योजना के तहत उनको घर भी बन गया है तो अब उनके पास काम नहीं है कि किस तरीके से अब हम काम करें, ठीक है। तो मतलब गरीबी का बड़ा एक्सट्रीम रूप है, बहुत एक्सट्रीम रूप उसको बोलते हैं। और कुछ लोग झूठ मूठ के भी गरीब हैं, तो जो झूठ मूठ के गरीब है उसके बारे में अभी हम बात करेंगे, और जो सच में गरीब है उसकी गरीबी की हालत देख करके आपको तरस आ जाएगी। तो वो गरीबी जो सच में बड़ा गरीब है वो एब्सोल्यूट गरीब है, जिसको सचमुच का गरीब बोलते हैं, सचमुच का गरीब। मेरी बात समझ में आ रहा होगा। झूठ मूठ के गरीब बताते हैं आपको क्या होता है, झूठा गरीब है ना, झूठा गरीब, झूठा कहीं का। वो झूठा गरीब कैसा है पता है? झूठा गरीब आपको बताते हैं, तुम्हारे पास स्कूटी है एक्टिवा 5G और, और कोई जो है ना बगल से लेकर के, आपके बगल से लेकर क्या निकल गया, मान के चलो कि कोई डिजायर, स्विफ्ट डिजायर निकल गया, तो तुम गरीब हो गए उसी समय। उसके पास स्विफ्ट है, मेरे पास क्या है, एक्टिवा है, तो तुम गरीब है। तो ये झूठा गरीब है। मतलब रिलेटिव पॉवर्टी जो है ना, एक ऐसा पॉवर्टी है जिसके पास, जिस समाज में वो रह रहा है, इसको अगर टेक, मैं बेहतर परिभाषा से आपको बताऊं और फिर अपने अंदाज में बता दूंगा कि जिस समाज में वो रह रहा है, अगर उस समाज के हिसाब से उसके पास रिसोर्सेज नहीं है, ठीक है, उस समाज के हिसाब से उस, उसके पास रिसोर्स नहीं है तो वो गरीब है। तो अब यहाँ पे देखिए, आपके पास रोटी है, आप खाना भरपेट खा रहे हैं, आपके पास कपड़ा है, आप अच्छे से कपड़ा पहन रहे हैं, ठीक है, कपड़ा है। अब हम ये तो नहीं कह रहे हैं कि आपके पास जो कपड़ा है वो एलन सोली का है कि लुइस फिलिप का है, ये बात तो नहीं कह रहे कि मनीष मल्होत्रा से मंगवाए हो, ये बात हम नहीं कह रहे हैं। हम कह रहे हैं आपके पास कपड़ा है, आपके पास जूता है। अब ये तो नहीं कह रहे कि आपके पास नाइकी की जूता है कि आपके पास आ, क्या बोलते हैं कैंपस की जूता है, आपके पास जूता है, ठीक है ना, मतलब आपके पास है, लेकिन जिस सोसाइटी में रह रहे हैं, जिस रिलेटिव में आप रह रहे हैं, उसके हिसाब से आपके पास नहीं है। हो सकता है आपके सोसाइटी में मर्सिडीज पे चलने वाले लोग हो, हो सकता है आपके सोसाइटीज़ में जो पहनने वाले कपड़े पहनने वाले हो बड़े बड़े महंगे महंगे ब्रांड्स के कपड़े पहनते हो, ठीक है, ये भी हो सकता है। तो उससे कंपैरिजन करके अपने आप को कमज़ोर महसूस करना और उससे कंपैरिजन करके अपने आप को गरीब महसूस करना, इसको झूठा गरीबी बोलते हैं, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, झूठा गरीबी। मेरे आ, आ, अगर शब्दों में समझोगे तो मेरे शब्दों में ये है कि रिलेटिव पॉवर्टी नाम है, रिलेटिव के कारण जो गरीबी है वो रिलेटिव पॉवर्टी है। अपने रिलेटिव्स के कारण जो गरीबी है वो रिलेटिव पॉवर्टी है। वो क्या है, देखो, अरे फलना चाचा का देखो, शहर में मकान बन गया है, पटना में जाकर के दस आ, आ, इतना बड़ा मकान बना लिए हैं फलना चाचा। अब वो आपके रिलेटिव है, वो बड़ा मकान पटना में बना लिया है, तुम्हारे पास भी मकान है जो गांव में है, लेकिन तुम गरीब हो गए क्योंकि तुम यहाँ से गरीब हो गए, उससे तुलना करने लगे ना।
मतलब जिस सोसाइटी में आप हैं, चाचा आपके सोसाइटी, जरूरी नहीं कि आप चाचा के साथ रहो, लेकिन रिलेशन भी एक तरीके का समाज क्रिएट कर लेता है और वो मेंटल सोसाइटी होती है, वो लिविंग सोसाइटी नहीं होती है, क्योंकि आपके रिलेटिव आपके साथ नहीं रहते हैं, वो आपसे दूर दूर रहते हैं, लेकिन वो एक तरीके का मेंटल समाज है और मेंटल समाज सबसे ज़्यादा इफेक्ट आपको करता है, क्योंकि आपके मौसी, आपके चाचा, आपकी चाची, आपके मौसा, आपके मामा, आपके नाना दादा, जो भी ये जो समाज है, इसके हिसाब से जब अपने आप को सोचना शुरू करते हैं, जिसमें फ्रेंड भी आ जाते हैं, दोस्त भी आ जाते हैं, इसके हिसाब से जब आप सोचना शुरू कर देते हैं तो फिर आप गरीब हो जाते हैं। किस लिए गरीब हो जाते हैं? क्योंकि वो आपसे ऊपर है। अगर आप किसी से ऊपर है तो फिर आप अमीर हो जाते हैं, फिर लोग आपको देखेगा, देखो वो तो वहाँ पढ़ रहा है, अरे वो तो वहाँ पर ऐसे कमा रहा है, अरे वो तो वैसे बिजनेस कर रहा है, व्यापार कर रहा है, वो तो गाड़ियों में चलता है, वो तो फ्लाइट से जाता आता है, मतलब इस तरीके से सोचना शुरू हो जाएगा। तो जब ऐसे सोचना शुरू हो जाएगा तो फिर उसके कंपैरिजन में ध्यान रखिएगा, तो आप कंपैरिजन करने लगेंगे ना कि आप ट्रेन में, उसी ट्रेन में चढ़ोगे तुम पटना में, उसी ट्रेन में चढ़ोगे पटना में और दिल्ली पहुंचोगे, चाहे भारत के किसी भी जगह पहुंचोगे, ध्यान रखना। और दूसरा कोई सेकेंड एसी का टिकट कटा के रखा है या फर्स्ट एसी का, कोई फर्क नहीं है, चलो ठीक है, हमारे पास भी टिकट है, उसके पास भी टिकट है, हमने स्लीपर का टिकट कटा लिया, ठीक है, किसी के पास सेकेंड एसी का टिकट है, ठीक है, चलो होता ही है, हमेशा से आप जानते हैं। लेकिन उसी में कोई रिलेटिव उसी प्लेटफॉर्म पे मिल गया उसी समय, जिसके पास सेकेंड एसी का टिकट है, तुम्हारे पास क्या बोलते हैं स्लीपर का टिकट है या जनरल कैटेगरी का टिकट है, तो तुम उसी समय गरीब हो गए। ट्रेन उसी समय पहुंचाएगी, एक ही समय पहुंचाएगी, लेट होगी तो उसको भी लेट होगी, हमको भी लेट होगी, लेकिन चूंकि तुम स्लीपर का टिकट कटाया है या जनरल का टिकट कटाया तो तुम गरीब हो। समझ में आ रहा है? तो ये रिलेटिव पॉवर्टी है, जो रिलेटिव्स के कारण है। मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया हो। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे देश में जो गरीबी, अब गरीबी जो मापा जाता है ना, वो रिलेटिव छोड़ो, एब्सोल्यूट पॉवर्टी के ऊपर ज़्यादा बात होती है, जो कि बीपीएल बिलो पॉवर्टी लेवल की बात हम लोग करते हैं, उसके हिसाब से हम लोग बात करते हैं, ठीक है। तो हमारे देश में गरीबी को मापने के लिए अलग अलग समितियाँ अलग अलग समय पर बनाई गई हैं और ये समितियों का नाम यहाँ पे लिखा है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये याद रखने की चीज़ें हैं। किस लिए? क्योंकि एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछेगा, जो मैंने समझाया वो क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछेगा। रिलेटिव और एब्सोल्यूट पॉवर्टी अगर पूछ भी दिया तो आप टिक कर लेंगे, मेरे को पूरा अनुमान है। लेकिन ये नहीं, ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा कि अलग कमेटी 1979 में, लकड़वाला कमेटी 1993, तेंदुलकर कमेटी 19 2009, ये तेंदुलकर सुरेश तेंदुलकर है, ये सचिन तेंदुलकर वाला नहीं है, सुरेश तेंदुलकर है, और रंगराजन कमेटी 2014। तो ये कमेटी ध्यान रखिएगा, तेंदुलकर कमेटी से सबसे ज़्यादा एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं एक। और दूसरी बात है, आपसे क्वेश्चन पूछ देगा इनमें से कौन सी कमेटी गरीबी से रिलेटेड है, अलग committee, Lakdawala committee, Tendulkar committee, Rangarajan committee, ठीक है ना। चार ऑप्शन में से एक इनमें से होगा और तीन कोई और कमेटी का नाम दे देगा, और जो कि आप जानते हैं ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ध्यान रखिएगा, ये कुछ कमेटी है जो गरीबी के मेजरमेंट के लिए बैठाई गई थी भारत सरकार के द्वारा, और इन सारे कमेटियों ने अपना कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ रिपोर्ट दिया है। अगर सारे कमेटी को रिपोर्ट पढ़ेंगे तो फिर पूरा दिन शाम हो जाएगा। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस कमेटी को याद रखिएगा और जो इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है हम उसके ऊपर में चर्चा अभी कर लेंगे, जो एग्जाम का क्वेश्चन भी आपका बन जाता है। तो ध्यान रखिएगा इस बात को, कमेटी से एग्जाम का क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब गरीबी में आगे बढ़ते हैं। दो प्रकार की गरीबी आपने देख लिया, अब गरीबी की आकलन करते हैं और ये भी एग्जाम का क्वेश्चन बना है, वीवीआई है ये, ठीक है, वीवीआई है, बहुत इंपॉर्टेंट है। गरीबी का आकलन कैसे करा है वो और कितना परसेंट गरीबी है, ये दोनों बातें हम यहाँ पे करेंगे। तो गरीबी का आकलन ऐसा किया है कि योजना आयोग साहब ने बोला है, योजना आयोग जब थे तब उन्होंने जब गरीबी के आकलन की बात किया था तो उन्होंने कहा था कि अगर गांव में देखो, अगर गांव में कोई <clears throat> अगर गांव में कोई 2400 कैलोरी प्रतिदिन प्रति व्यक्ति खाना खाता है तो वो गरीब नहीं है, यानी कि उसको मानक मान लिया कि इससे कम अगर खाना मिलता है तो वो गरीब है। शहर में कितना कैलोरी? 2100 कैलोरी। अब आप बोलते हैं शहर में कम और गांव में ज़्यादा क्यों? तो शहर में कम इसलिए क्योंकि शहर में मेहनत का काम ज़्यादा होता है और गांव में खेती किसानी का काम है तो मेहनत का काम ज़्यादा है। तो गांव के कैलोरी को ज़्यादा रखा है और शहर के कैलोरी को कम रखा है। लेकिन ध्यान रखिएगा, गाँव में अगर 2400 कैलोरी किसी को भोजन उससे कम मिल रहा है तो वो गरीब है, 2400 कैलोरी से कम एक दिन में। और शहर में 2100 कैलोरी से कम भोजन मिल रहा है किसी को तो वो गरीब है एक दिन में, याद रखिएगा। तो ये कैलोरी बेस्ड है और आपके एग्जाम में क्वेश्चन ये एक बार नहीं, पता नहीं कितने बार पूछा है, मैं सैकड़ों बार कर दूं तो भी कम है, ये ऐसा करके पूछा है, ठीक है। और ये बहुत ज़्यादा हॉट क्वेश्चन है, ये हमेशा पूछे जाते हैं कि गरीबी के मापक में कितने कैलोरी से कम शहर में गरीब माना जाता है, तो 2100 कैलोरी से कम। और कैलोरी मापक में कितने कैलोरी से कम गांव में गरीब माना जाता है, तो 2400 कैलोरी से कम गांव में गरीब माना जाता है। शहर में कैलोरी कम किस लिए? क्योंकि शहर में काम जो है ना वो मेहनत वाला कम है, और गांव में कैलोरी ज़्यादा क्यों है? क्योंकि गांव में कैलोरी वाला काम है, यानी कि खेती किसानी का काम है, तो वहाँ पे ज़्यादा मेहनत का काम है, तो कैलोरी इंटेक भी ज़्यादा है, ध्यान रखिएगा। तो 2400 कैलोरी योजना आयोग ने फिक्स किया और 2100 कैलोरी शहर में, ठीक है। सुरेश तेंदुलकर जिसके बारे में हम लोगों ने बात किया था, उन्होंने क्या कहा कि अगर गांव में 816 रुपया एक व्यक्ति एक महीने में खर्च करता है तो वो गरीब नहीं है, यानी इससे कम करता है तो वो गरीब है। और शहर में नौ सौ बहत्तर रुपये से कम करता है तो गरीब है। कहीं कहीं आपको एक हज़ार रुपया लिखा हुआ मिल जाएगा, तो मैं जानबूझकर के इसको बता रहा हूँ, नौ सौ बहत्तर मिल जाए या एक हज़ार मिल जाए कोई फर्क नहीं पड़ता है। यानी कि एक हज़ार रुपया से कम अगर शहर में तुम खर्च करते हो तो तुम गरीब हो, और गांव में 816 रुपया से कम तुम खर्च करते हो तुम गरीब हो। एक दिन में नहीं बेटा, एक महीना में। अब बताओ ये कैसा मजाक है, इसको समझो। एक हज़ार रुपया में क्या होता है, सा महीने की बात हो रही है, एक हज़ार रुपया महीना में क्या होता है? आप एक हज़ार रुपया महीना में एक आदमी क्या खाएगा बताओ? अगर साधारण से साधारण खाना भी खाता है खरीद करके और गरीब है तो गरीब है तो इसका मतलब वो मेहनत ज़्यादा करेगा तो उसको खाना चाहिए, कैलोरी चाहिए। तो आप इसी के हिसाब से जोड़ो, क्या एक हज़ार रुपया में इक्कीस सौ कैलोरी रोज़ भोजन मिल जाएगा क्या? इसको कैलकुलेट करके बताना है। कितना मजाक है ये, है ना, कितना मजाक है। लेकिन बस है हज़ार रुपया में, मतलब आप कह रहे हैं कि महीना भर चला दो, हज़ार रुपया दे दे और खाना। अरे शहर में हज़ार रुपया खर्चा करना बात है, खाना नहीं है, खर्चा करना है, ये खर्चा है, खर्चा है बेटा। अब उस खर्चा में क्या क्या नहीं आता है बेटा। उस खर्चा में कभी मन किया तो एक रुपया का तेल लगा लिया सर में, ये भी तो हो सकता है। एक रुपया का तेल मिलता है ना, एक रुपया का शैम्पू मिलता है ना, एक रुपया का शैम्पू ले आया, उसको सात दिन तक लगाया गरीब आदमी बेचारा थोड़ा थोड़ा करके, ये भी खर्चा है। कभी बीमार पड़ गया तो उसके लिए दवाई पाँच रुपया के लिए आया, ये भी तो खर्चा है, है ना। घर जहाँ रह रहा है उसका किराया देगा, किराया हज़ार रुपया में कौन देता है? अगर किराया हज़ार रुपया में भी पाँच दस आदमी मिल करके दो दो चार चार पाँच पाँच सौ रुपया मिला करके अगर रह रहे हो एक रूम में, तो खाना देखो हज़ार रुपया में खाना नहीं हो पाएगा, किराया और कपड़ा और आ, आ, सर में तेल और ये सब, कैसा मजाक है ये समझो ना तुम, ठीक है, कैसा मजाक है ये समझो ना। तो ये बात आप अच्छे तरीके से समझिएगा। सुरेश तेंदुलकर कमेटी 816 और 1000 रुपया की बात यहाँ पे हो रही है, ठीक है। चलिए उसके बाद हम लोग बात करते हैं यहाँ पे, ध्यान रखिएगा। उसके बाद रंगराजन कमेटी, रंगराजन कमेटी कितना कहता है? रंगराजन कमेटी कहता है नौ सौ बहत्तर रुपया और चौदह सौ सात रुपया रंगराजन कमेटी। ये थोड़ा सा आगे बढ़े हैं, थोड़ा सा आगे चलिए। मेन बात क्या है ना कि जब फाइव स्टार होटल में बैठ करके और गरीबी पे जब कोई नियम बनाता है ना, तो ये अपने आप में एक तरीके का आ, आ, क्या बोलते हैं, बायसनेस, जिसको पूर्वाग्रह कहते हैं ना, वो साबित हो जाता है। मतलब हम नियम किसके लिए बना रहे हैं? गरीबों के लिए। कहाँ बैठ करके नियम बना रहे हैं? फाइव स्टार होटल में या एक बहुत बड़े से ऑफिस में। और हर एक जब सुझाव पे, हर एक सुझाव पे जो है ना दो कॉफ़ी का मग आ रहा है और दस पंद्रह नौकर लगे हुए हैं, और एक एक सुझाव के लिए 50 से 60 पेज प्रिंट आउट होकर के सामने में रखा हुआ है, सिर्फ एक सुझाव के लिए, क्योंकि उस सुझाव के पीछे का कारण भी बताना होता है। और पूरे दिन मीटिंग करेंगे और एक सुझाव भी शायद निकल के आ जाए, यानी कि हफ्ते भर की मीटिंग में एक सुझाव निकल के आते हैं। और एक कमेटी छः महीना, सात महीना, आठ महीना, साल, कोई कोई कमेटी तो तीन तीन साल तक चलती है, और दो दो तीन तीन साल पर जब कमेटी रिपोर्ट देते हैं और रिपोर्ट में दस सुझाव होता है, तो तीन साल में दस सुझाव और तीन साल में उस कमेटी पे कितना पैसा गवर्नमेंट का गया उसका कोई हिसाब नहीं। अरे क्या करते हो ये सब, क्या मतलब है? उस कमेटी पे जो पैसा खर्चा किया है उसी को तुम गाँव में आकर के कुछ रोजगार जनरेट करने का खर्चा कर दो उसी पैसे का, तो अलग से ये सब डेटा का जरूरत नहीं, तुमको अपने आप मिल जाएगा, अपने आप जो है ना सुधार दिखाई देने लगेगा। तो तुम तो दुनिया भर के कमेटी बना करके, तो कुछ ऐसी भी बातें हैं जहाँ पे थोड़ा सा गुस्सा आ जाता है। ठीक है, कमेटी बनाना अच्छी बात है, लेकिन अंदर से थोड़ा सा गुस्सा आ जाता है कि आप गरीबी के साथ कैसा मजाक कर रहे हैं। और कमेटी भी रिपोर्ट क्या देती है, नौ सौ बहत्तर, और नौ सौ बहत्तर रुपया का तुम्हारा एक कॉफ़ी का कप आता है, एक कॉफ़ी का कप नौ सौ बहत्तर में जो तुम महीने भर में खिला रहे हो, एक कॉफ़ी का कप। कभी सोचा है नौ सौ बहत्तर में एक कॉफ़ी का कप आता है तुम्हारा जो तुम रिपोर्ट बना रहे हो?
इस नज़रिए से सोचो, ठीक है, इस नज़रिए से सोचो। तो गरीबों के साथ जैसा मजाक ऊपर में बैठ करके अमीर लोग करते हैं ना, वैसा मजाक कोई नहीं करता है, इस बात को याद रखना। चलिए, विश्व बैंक क्या कहता है? तो विश्व बैंक क्या कहता है कि अगर आप 1.9 डॉलर 1.9 डॉलर जो है ना अगर रोज खर्च करते हैं, 1.9 डॉलर अगर आप रोज खर्च करते हैं तो आप गरीब नहीं हैं, इससे कम खर्च करते हैं तो आप गरीब है। ये विश्व बैंक का और ये एग्जाम का क्वेश्चन है, वीवीआई है, ठीक है। हालांकि सारे वीवीआई है लेकिन ये बहुत वीवीआई है विश्व बैंक वाला। कई बार क्वेश्चन मैं एग्जाम में सॉल्व करके आया हूँ और जिस समय मैं एग्जाम में सॉल्व करके आता था उस समय 1.25 था, अब मैं जाता हूँ तो 1.90, हालांकि 1.9 वाला क्वेश्चन अभी तक मुझे नहीं मिला है। ये वाला क्वेश्चन मैं बार, बहुत बार क्वेश्चन सॉल्व कर गया और आप में से कोई प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगा रहा है तो प्रीवियस ईयर में आपको यही क्वेश्चन का आंसर वो डालेगा, ठीक है, क्योंकि ये चेंज हो चुका है, ये पुराना है डेटा, 1.25 हुआ करता था विश्व बैंक का डेटा। चलिए ठीक है, भारत में भी कितने परसेंट गरीबी है? तो तेंदुलकर रिपोर्ट ने जो दिया था 21.92%, उसी को नीति आयोग ने एक्सेप्ट कर लिया है और 21.92% गरीबी भारत में माना जाता है कि 21.92% है। लेकिन अलग अलग लोगों से अगर हम सोचे, अलग अलग लोगों का रिपोर्ट देखें, रंगराजन कमेटी से ज़्यादा गरीबी मानते हैं, वो 29% तक चले जाते हैं। विश्व बैंक ज़्यादा गरीबी भारत में मानती है, आईएमएफ ज़्यादा गरीबी मानती है। मतलब बहुत सारे लोग का रिपोर्ट आया हो जो बहुत बहुत गरीबी मानते हैं, सिर्फ यही एक ऐसी रिपोर्ट है जिसमें कम गरीबी मानता है। तो जब कम मानता है तो सरकार ये भी ले लिया, बात समझे। या देखो दूसरे के कारण याद रखने का बड़ा आसान है, दूसरे का इसलिए नहीं लिया क्योंकि वो ज़्यादा गरीबी दिखा रहा है, तो जब ज़्यादा गरीबी दिखा रहा है तो सरकार को लगेगा कि हमारे यहाँ कितनी गरीबी है, तो कम गरीबी वाला रिपोर्ट को ले लो। ये आप कहने के लिए एक हो जाएगा ना आपके पास, मतलब आपसे पूछा जाएगा क्यों इस इसके इस इस गरीबी के परसेंटेज लेने के पीछे आपका आधार क्या है, ये पत्रकार आपसे क्वेश्चन पूछा तो आप जवाब क्या देंगे कि हमने तेंदुलकर कमेटी बैठाया था और तेंदुलकर कमेटी का रिपोर्ट के हिसाब से हमने किया है। तो पत्रकार ज़्यादा ज़्यादा ये पूछ सकता है कि तेंदुलकर कमेटी यूपीआई ने बैठाया था, यानी पुराने वाले सरकार ने बैठाया था, या जो भी पुरानी कहानी है वो सब तरीके से बात करने लगा। लेकिन आपके पास एक स्ट्रांग आधार रहेगा कि ये कमेटी के रिपोर्ट के हिसाब से है, सही बात है। तो हाँ ये कह सकते हैं सर रंगराजन कमेटी भी तो दिया है, विश्व बैंक भी तो दिया है, दूसरे भी तो मानते हैं। तो उन्होंने कहा कि नहीं ये एक्सेप्टेबल है सुरेश तेंदुलकर कमेटी, हमने पूरा कैबिनेट वगैरह से चर्चा करके ये करके वो करके हमने इसको माना है। तो मान लीजिए कि 21.92% जो है ना नेतवन सब बोला है कि भारत में गरीबी है, लेकिन सच्चाई ये भी है कि इससे ज़्यादा गरीबी है, ये बात भी आप मान लीजिए, इससे ज़्यादा गरीबी है, ठीक है ना। चलिए, तो गरीबी के आकलन के बारे में हम लोगों ने बात कर लिया। अब आगे हम लोग बात करते हैं, एक गरीबी का रिपोर्ट आता है जिसको बोलते हैं हम लोग dimension indicators, multi dimensional poverty index, जिसको आई बोलते हैं, एमपीआई, और इसके आधार पर रिपोर्ट बनाया गया है। इसमें क्या है, पहले मैं इस MPI multi dimensional poverty report जो है ना, है ना, इसके कुछ आयाम और संकेत के बारे में हम बात कर ले तो इसमें तीन संकेत हैं, health, education, standard of living. यही बात एचडीआई में भी है, याद रखिएगा, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में भी यही बात है, हेल्थ, एजुकेशन और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, यानी कि पर कैपिटा इनकम पीपीपी पे, ठीक है ना, परचेजिंग पैरिटी पावर पे, क्रय शक्ति क्षमता पे, ठीक है। तो तीन प्रमुख आयाम है, तीन प्रमुख डायमेंशन कारक है और उसके अंतर्गत दस अन्य भी उपसंकेतक है, यानी इस तीन के अंदर हर के अंदर दो दो तीन तीन करके दस अन्य संकेतक भी है। तो टोटल दस संकेतक है। अगर टोटल संकेतक की बात करें तो दस है, मुख्य रूप से तीन संकेतक है। मुख्य रूप से कितने हैं? तीन संकेतक। और पूरा कितने संकेतक है, मतलब संकेत और उप संकेत मिलकर के, यानी कि इंडिकेटर और सब इंडिकेटर मिलकर के कितने हैं? टेन है, याद रखिएगा। अब इस रिपोर्ट के इस ये जो रिपोर्ट आता है वो जानते हैं एनुअली आता है, इसके आधार पे या नीति आयोग का जो रिपोर्ट आया एमपीआई पे, उसके आधार पे देखते हैं कि अपने देश में गरीबी का क्या स्थिति है राज्य के हिसाब से, ठीक है। तो नीति आयोग के मल्टी डायमेंशनल जो रिपोर्ट आया है एमपीआई, किसका? नीति आयोग का, उसके हिसाब से भारत में जो सब आ, आ, सबसे ज़्यादा गरीब राज्य है वो है बिहार, इक्यावन पॉइंट नाइन वन परसेंट गरीबी है बिहार में। और सबसे कम गरीब राज्य है केरला, पॉइंट सेवन वन परसेंट गरीबी है केरला में। और ग्लोबली एमपीआई की बात करें, क्योंकि एमपीआई आप जानते हैं कि ग्लोबली किया जाता है, यानी कि ग्लोबल रूप से एमपीआई की बात करते हैं, तो जब ग्लोबल रूप से एमपीआई की बात करते हैं तो भारत का स्थान छियासठवां है। कितना है? 66। एमपीआई में भारत का स्थान क्या है? 66। और नीति आयोग यानी कि अपने देश के अंदर जब MPI multi dimensional poverty index के रूप में बात किया गया, जो कि डायमेंशंस हमने देखा कि शिक्षा, स्वास्थ्य, जीवन स्तर और उसके दस उप संकेतक है, उसके आधार पर जब हम बात करना शुरू किए तो हम क्या देखते हैं कि सबसे ज़्यादा गरीब बिहार है और सबसे कम गरीब कौन है? केरला है। अब अब दूसरे जो पॉइंट है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इतना ये इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा है, जिसका कलर मैंने किया हुआ है दूसरा, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब कि ये इतना इंपॉर्टेंट है, सॉरी, ये इतना इंपॉर्टेंट है कि इसके ऊपर मैं वीवीआई कर दूं ना, वीवीआई, मोस्ट वीवीआई, जिसका कोई हिसाब नहीं है, ये मोस्ट वीवीआई इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात कर रहे हैं, इससे ज़्यादा बात करेंगे नहीं। अब आगे बात कर लेते हैं, जो लिखा है तो बात कर लेते हैं। सबसे कम पुअर यूनियन टेरिटरी पौंडीचेरी, सबसे ज्यादा poor union territory Dadra Nagar Haveli, percent आपके सामने में है।
न्यूट्रिशन वैल्यू, एजुकेशन, कुकिंग वगैरह के आधार पे सबसे ज़्यादा गरीब बिहार, तो बिहार तो पहले भी है। चाइल्ड और एडोलेसेंस मोर्टेलिटी यानी कि चाइल्ड जो है ना, बच्चा का मृत्यु दर के हिसाब से गरीबी पहले यूपी है, दूसरे नंबर पे बिहार है, यानी कि यूपी में बच्चे दर की मृत्यु और उसके आधार पे जो रेट किया गया है वो यूपी है। ड्रिंकिंग वाटर में सबसे कमज़ोर मणिपुर है। सैनिटेशन में सबसे कमज़ोर झारखंड है, सैनिटेशन में यानी कि जो साफ सफाई वगैरह में उसमें। हाउसिंग वगैरह में सबसे कम कमज़ोर मणिपुर है। बैंक अकाउंट में सबसे कमज़ोर नागालैंड है, यानी कि सबसे कम नागालैंड के पास बैंक अकाउंट है। तो ये सारे उप संकेतक है जो मैंने आपको बात बताया था कि वहाँ पे उप संकेतक है। क्या बताया था? हेल्थ, एजुकेशन और जीवन स्तर, ये तीन मुख्य संकेतक है, मेन इंडिकेटर है। एंड द सब इंडिकेटर की अगर हम बात करें तो these are nutrition है ना, और एजुकेशन और कुकिंग फ्यूल। ये जो एंट, एंटेनल केयर है, ये जो गर्भावस्था में माँ होती है उसको एंटेनल एंटेनेटल केयर कहते हैं, ठीक है। कुकिंग फ्यूल, इलेक्ट्रिसिटी, देखो दस हो जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, छः सात, ठीक है ना, आठ नौ दस, दस ग्यारह हो गया, यानी कि इसको एक ही मान लिया, चाइल्ड एंड एडोलेसेंस मोर्टेलिटी को एक मान लिया और यहाँ पे दस बैंक अकाउंट, ठीक है ना। तो ये दस जो आपके यहाँ सामने में है, दस संकेतक भी है। मैं फिर से दसों संकेतक को दूसरे कलर से कर दूं तो ध्यान रखिएगा, मैं फिर से कर देता हूं। एक संकेतक, दो संकेतक, ये इसको गर्भावस्था में जो मां होती है उसको बोलते हैं। तीन संकेतक, चार संकेतक, पांच संकेतक, इस पूरे को छह संकेतक मान लेते हैं, इसको सात संकेतक, इसको आठ, इसको नौ और इसको दस। और तीन मुख्य संकेतक क्या था? तीन मुख्य था हेल्थ, हेल्थ, एजुकेशन, एजुकेशन और आ, क्या बोलते हैं, पर कैपिटा इनकम या लिविंग स्टैंडर्ड, ठीक है, पर कैपिटा, पर कैपिटा इनकम या इसको लिविंग स्टैंडर्ड भी बोलते हैं, लिविंग स्टैंडर्ड, ठीक है। ये तीन मुख्य संकेतक है, तीन मुख्य संकेतक और दस सब संकेतक, और इसके आधार पे अलग-अलग राज्यों का आ, आ, क्या बोलते हैं, इंडिकेटर दिया हुआ है। लेकिन मुख्य रूप से ये बीबीआई है जिसमें भारत का रैंक छियासठ है, सबसे कम गरीब केरला, सबसे ज्यादा गरीब बिहार, ठीक है ना। तो ये गरीबी के मापक के ऊपर में हम लोगों ने बात किया है, ठीक है ना। अब जरा देखते हैं कि असमानता, गिनी कोफिशिएंट और लॉरेंज कर्व के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं, ये हमें कुछ बातें और बताएंगे। तो लॉरेंज कर्व और गिनी कोफिशिएंट क्या है उसके बारे में बात कर ले। यहाँ तक आपको समझ में आ गया, हमको समझ में आ गया होगा ना, गरीबी क्या है, है ना, सापेक्ष और निरपेक्ष गरीबी, रिलेटिव और एब्सोल्यूट पॉवर्टी। कमिटीज़ की बात की है, तेंदुलकर कमेटी ने क्या रिपोर्ट दिया उसके बारे में बात करें कि इक्कीस पॉइंट नाइन टू परसेंट गरीब है। उससे पहले हम लोगों ने और भी बातें किया है, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब थोड़ा सा गिनी कोफिशिएंट और लॉरेंज कर्व के बारे में बात कर लें। गिनी गुणांक ये क्या कहता है, ये किसी भी देश में असमानता को बताता है। अगर एक लाइन में एग्जाम का क्वेश्चन आपको सॉल्व करना पड़े तो ये यही होता है कि असमानता के को बताता है, असमानता को मेजरमेंट करता है, यानी कि ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है असमानता को Lorenz curve. Lorenz curve is a graphical representation of inequality in any country, inequality of wealth inequality, है ना। और गिनी कोएफिशिएंट क्या है कि ये इनइक्वालिटी को बताता है कि किसी भी देश में जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ है वो कैसा है, असमानता कितना है, यानी कि गरीब कितना अमीर, कितना अमीर है और गरीब, ठीक है ना, कितना गरीब है, और ये कितना असमानता है दोनों के बीच में, ये बताता है गिनी कोएफिशिएंट। और यही असमानता डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ हो जाता है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ हो जाता है, यही असमानता। तो धन के बंटवारा में कितना असमानता है ये गिनी कोएफिशिएंट और लॉरेंज कर्व बताता है। चलिए देखते हैं क्या असमानता में क्या बताता है, ठीक है, ये भी बात हम आपको बता देते हैं। <clears throat> थोड़ा सा एक गिनी कोएफिशिएंट और लॉरेंज कर्व को बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है, यहाँ पे बनाते हैं, थोड़ा सा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के रूप में बनाते हैं आपको। इसको मैं मिटाता हूँ, वहाँ जगह नहीं था इसलिए मैं यहाँ बना रहा हूँ। देखिए दूसरा ग्राफ है ये, और इस तरीके से और भी ग्राफ बनाएंगे। एक्स वाई आपको समझ में आता है, आगे हम बढ़ते हैं, <clears throat> ठीक है, ठीक है ना। ये जो लाइन है यहाँ पर, जो दूसरे कलर से लाइन बोला, ये इक्वालिटी यानी कि आ, मतलब परफेक्ट इक्वालिटी की लाइन है, परफेक्ट इक्वालिटी, परफेक्ट इक्वालिटी की लाइन है। और इस परफेक्ट इक्वालिटी में जब हम कर्व करते हैं, कर्व इस तरीके करते हैं, तो इसके बीच का जो ये ये जो गैप है, ये गैप डिपेंड करता है इनइक्वालिटी को। ये गैप क्या है, इनइक्वालिटी की बात करता है, इनइक्वालिटी की बात करता है ये गैप, ठीक है ना, बात समझ में आ रहा है। अब इसको आप अच्छे तरीके से समझिए। जैसे देखिए ये इनकम है आपका, ये एक्सिस, और ये एक्सिस क्या है, पॉपुलेशन है। ये इस एक्सिस को ध्यान से देखना, बड़े अच्छे तरीके से आप लोग देखिएगा। तो अब क्या कहता है, गिनी कोएफिशिएंट कहता है, और ये जो कर्व है इसको बोलते हैं लॉरेंज कर्व, ठीक है। तो इसमें कर्व का नामाकरण कर दूं तो इसका नामाकरण है लॉरेंज कर्व, लॉरेंज कर्व कहते हैं। अब ये कर्व जितना बड़ा होगा इनइक्वालिटी उतना ज़्यादा होगा, क्योंकि आपने जो हरा कलर वाला देखा ये इनइक्वालिटी का है, ये इनइक्वालिटी। तो कर्व जितना पीछे जाएगा, नीचे की तरफ जाएगा, उतना ज़्यादा क्या होगा, इनइक्वालिटी होगा। अगर मैं इसको ऐसे कर दूं तो इस तरीके से अगर कर्व मैं दूसरे कलर से अगर कर्व को बना दूं, ये ये कर्व ऐसा कुछ चल रहा है, तो उतना ही ज़्यादा इनइक्वालिटी होगा, उतना ही ज़्यादा इनइक्वालिटी होगा। और ये कर्व जितना इसके नज़दीक रहेगा, यानी कि जो परफेक्ट इक्वालिटी है ये लाइन, ये जितना इसके नज़दीक रहेगा उतना ही बेरोजगारी क्या होगा, कम, सॉरी, उतना ही इनइक्वालिटी क्या होगा, कम रहेगा, कम। और असमानता कम रहेगा और ये कर्व नीचे जाएगा तो असमानता बढ़ेगा। कैसे, देखो ग्राफ से बताते हैं। ये पॉपुलेशन है और ये इनकम है। मान के चलो यहाँ पे देखना, अगर इस जगह हम इनकम की बात करते हैं, मैं कलर चेंज कर लेता हूं, कलर हमारे पास में और भी है, ठीक है। अगर इस तरीके से हम इनकम की बात करते हैं, यहाँ पे देखो, अगर इनकम यहाँ है, इनकम इस जगह इतने इनकम है, तो पॉपुलेशन कहाँ है, यहाँ है। यानी कि अगर मैं एक तरीके के ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन की तरफ चलूँ तो इसको मैं अगर मान लूँ दो, ठीक है, इसको मान लूँ मैं चार और इसको मान लूँ मैं छः। अगर छः रुपया इनकम है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, और इसको भी मान लूँ मैं, इसी हिसाब से मान लेता हूँ दो, इसको मान लेता हूँ चार, इसको मान लेता हूँ छः, ठीक है ना, ऐसा करके। तो अगर छः रुपया इनकम दो रुपया के पॉपुलेशन के पास है, दो लोग के पास छः रुपया इनकम है, इस दो को आप बीस लाख कर लीजिए तो बीस लाख पॉपुलेशन के पास साठ लाख रुपया है, या छः करोड़ या छः अरब रुपया है, ठीक है। इसको अरब में कर सकते हैं, जैसा आप कर, कर लें। तो दो और छः समझ में आ रहा है ना। अब इसी को कैसे देखो, देखो अब इसी को जो चार रुपया है वो कितने परसेंट लोगों के पास है, देखो चार, जो दो रुपया है वो कितने, छः। यानी कि जो मैक्सिमम आबादी है, जो मैक्सिमम पॉपुलेशन है, उसके पास मिनिमम क्या बोलते हैं, मिनिमम क्या है, संसाधन है। देख रहे हो ना, मैक्सिमम पॉपुलेशन मिनिमम संसाधन कम से कम है, मैक्सिमम पॉपुलेशन के पास मिनिमम संसाधन है, और मिनिमम पॉपुलेशन के पास मैक्सिमम संसाधन है। मैक्सिमम पॉपुलेशन के पास मिनिमम संसाधन है, बहुत ज़्यादा आबादी है लेकिन उसके पास संसाधन कितना है, बहुत कम है, लेकिन बहुत कम आबादी के पास देश का बहुत ज़्यादा संसाधन है। इससे आपको समझ में, डेटा समझ में आ रहा है। अब आप बोलेंगे इनइक्वालिटी घटने के लिए, तो अगर मैं इसको यहां लेके आ जाऊं, ठीक है, अगर मैं इसको यहां लेके आ जाऊं तो इनइक्वालिटी घट जाएगी, ठीक है, और अगर मैं इसको यहां लेके आया तो इनइक्वालिटी बढ़ जाएगी। जैसे कि अब आप बताते हैं, अब मैं एक बार एक दूसरे कलर से लेकर के चलता हूं और जो इनइक्वालिटी और बढ़ेगा उसके कर्व पे चलता हूं। देखो कैसे बढ़ेगा। देखो अगर इसी को हम यहां पे ड्रॉ करें, इस जगह पे छह पे इसको ड्रॉ करें, तो ये कहां आता है, देखो इनइक्वालिटी, यानी इक्वालिटी कहां आया, बढ़ गया। कैसे बढ़ गया, देखो व्हाइट वाले में देखो, अगर दो लोगों के पास छह रुपया है, लेकिन जैसे ही हम रेड वाला इनइक्वालिटी लाइन पे आते हैं तो एक लोग के पास छह रुपया होता है, यानी कि असमानता और बढ़ गई। दो लोगों के पास था, थोड़ा सा डिस्ट्रीब्यूशन था, अब क्या हो गया, डिस्ट्रीब्यूशन और कम हो गया। और इसी तरीके से और भी आप कर सकते हैं, लेकिन अब हरा कलर को मतलब जैसे ये ये जो लाइन है इसको अगर मैं दूसरे कलर से ले लूँ, येलो कलर से ले लेता हूँ, इस लाइन को देखो, सॉरी येलो कलर से नहीं हम लेते हैं, इसको लेते हैं मैं इस कलर से, ठीक है। इस लाइन को देखो, इस लाइन को अगर मैं इस लाइन की बात करूं यहां पे और यहां पे हम बात करें, तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं, यहाँ पर देखो ये और ये, तो पॉइंट को समझने की कोशिश कीजिएगा। जो व्हाइट कलर है उसको देखिए कि दो लोग के पास छः रुपया है, इसमें क्या है एक लोग के पास छः रुपया है, और यहाँ पे छः रुपया तो नहीं आ पाया, छः रुपया पे हम लोग को चलना चाहिए था इसी जगह पे, छः रुपया पे ही हम अगर इसको खींचे एक बार तो हम क्या देखते हैं लगभग चार लोगों के पास छः रुपया है, है ना। अगर आप देखो ये बैगनी कलर है, बैगनी कलर लगभग चार पाँच मान सकते हो, साढ़े चार, लगभग चार रुपया के पास, चार लोगों के पास छः रुपया है। इनइक्वालिटी तो डिस्ट्रीब्यूशन देखो, डिस्ट्रीब्यूशन ठीक ठाक है, चार रुपया के पास, चार लोगों के पास छः रुपया है, यानी एक लोगों के पास लगभग डेढ़ रुपया के आसपास आया, एक लोगों के पास डेढ़ रुपया के आसपास आया, ठीक है, समझ में आ रहा है ना ये कर्व, समझो बात को समझो। और व्हाइट वाला देखो, दो लो, लोगों के पास छह रुपया है, यानी एक लोग के पास कितना आया, तीन रुपया, तो इनइक्वालिटी और क्या बढ़ गया। और इस ब्लू कलर में देखो एक रुपया, एक लोग के पास कितना छह रुपया, यानी पूरे छह रुपया किसके पास है, एक लोग के, तो इनइक्वालिटी और बढ़ गया। तो जैसे जैसे इस परफेक्ट लाइन के तरफ हम शिफ्ट होंगे वैसे वैसे इक्वालिटी होगी, और जैसे जैसे इस परफेक्ट लाइन से नीचे की तरफ होंगे वैसे वैसे इनइक्वालिटी बढ़ेगी। ये बात आपने यहाँ पे अच्छे तरीके से देख लिया है, मैं इसको और अच्छे तरीके से देखूं, इसको आपने अच्छे तरीके से देख लो। ये कर्व जो है ना क्या करता है, इनइक्वालिटी बढ़ा हुआ बता रहा है, बढ़ा हुआ बता रहा है, बता रहा है ना, बढ़ा हुआ है, ये ये बढ़ा हुआ बता रहा है। और ये कर्व, ये कर्व क्या है, ये बता रहा है कि इनइक्वालिटी जो है ना क्या है, घटा हुआ। ये कर्व बता रहा है कि इनइक्वालिटी क्या है, घटा हुआ है, ठीक है। और ये कर्व को हमने मानक मान लिया और ये हमारा परफेक्ट इक्वालिटी। तो ये जो आपका है इसको लॉरेंज कर्व और गिनी कोफिशिएंट, तो ये लॉरेंज कर्व है जो मैंने आपको बताया, और गिनी कोफिशिएंट वहां पे ऊपर में देखेंगे। तो मैं आपको थोड़ा सा ऊपर लेके चलता हूं और मैं आपको बताता हूं क्या कहानी है। थोड़ा सा ऊपर चलिए और देखिए क्या कहानी है। कहानी कुछ इस तरीके के है कि रिपोर्ट के अनुसार, मैं यहाँ पे कर देता हूँ और ये आपके सामने में है, हालांकि इसको दिखाई नहीं देगा आपको, ठीक है, <clears throat> दिखाई देगा क्या, दिखाई नहीं दे रहा है, सॉरी, ठीक है। रिपोर्ट के अनुसार भारत दुनिया का सबसे असमान देशों में से एक है, मतलब और भी देश है लेकिन भारत भी है। भारत में शीर्ष 10% आबादी राष्ट्रीय आय का 57% कमाती है और शीर्ष 10 में से 1% जो है ना 22% कमाते हैं। अगर मैं इसी को आ, क्या बोलते हैं एक बार ड्रॉ कर दूं, ये आप ड्रॉ कर लीजिएगा अपने कॉपी में, स्क्रीनशॉट लेकर के पीछे जाकर के ड्रॉ कर लीजिएगा। चलिए, तो ये यहाँ पे हम लोगों ने गरीबी की बात कर ली, गिनी कोफिशिएंट की बात कर लिए और लॉरेंज कर्व के बारे में बात कर लीजिए। ये एक बात याद रखिए, जो गिनी कोफिशिएंट का जो मानक है वो यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो गिनी कोफिशिएंट का मानक है जो जीरो जो है ना पूर्ण समानता है और एक जो है ना पूर्ण असमानता है, यानी कि जो ये है ये जीरो है और जो ये है ये जितना नीचे जाएगा उतना एक के तरफ आते जाएगा, तो एक असमानता की खाई है और जीरो समानता की बात करता है, ठीक है ना। चलिए तो यहाँ पे हम गरीबी को रोकते हैं, बेरोजगारी के बारे में बात कर लिए। आप वीडियो अच्छे से देखिए और फिर आप उसको क्वेश्चन लगाइए, एग्जाम का, आपके एग्जाम का क्वेश्चन बनेगा। तो thank you, thank you very much.